जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग एसएससी सीजीएल और एसएससी जीडी के एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए एसएससी के एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाने वाले इकोनॉमिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास का लाभ उठा सकें। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य क्या करें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। निम्नलिखित में से कौन भारत निर्माण का अंग नहीं है? ऑप्शन ए ग्रामीण आवास, ऑप्शन बी ग्रामीण विद्युतीकरण, ऑप्शन सी कृषि आधारित उद्योग, ऑप्शन डी ग्रामीण टेलीफोनी। तो आंसर करें, which of the following is not a part of Bharat Nirman. इनमें से कौन भारत निर्माण का भाग नहीं है? तो याद रखिएगा, ग्रामीण आवास भारत निर्माण का अंग है, ग्रामीण विद्युतीकरण भारत निर्माण का अंग है, ग्रामीण टेलीफोनी भारत निर्माण का भाग है, लेकिन कृषि आधारित उद्योग जो है भारत निर्माण का अंग नहीं है। कृषि आधारित उद्योग आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत निर्माण का अंग नहीं है, आर्गो बेस्ड इंडस्ट्रीज कृषि आधारित उद्योग, option C. Make in India कार्यक्रम का लोगो है, आंसर करेंगे, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए शेर, ऑप्शन बी हाथी, ऑप्शन सी चीता, ऑप्शन डी कंगारू। तो फटाफट आंसर करेंगे, मेक इन इंडिया का लोगो कौन सा है? तो आप जानते हैं मेक इन इंडिया का लोगो है शेर, याद रखेंगे मेक इन इंडिया का लोगो है शेर, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है? तो किस राज्य के द्वारा अपना वन अपना धन योजना शुरू किया गया है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश द्वारा, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश द्वारा, ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश द्वारा, ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश द्वारा। तो सही आंसर क्या होगा? अपना वन अपना धन योजना हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया। ठीक है, तो अपना वन अपना धन योजना हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया, ऑप्शन सी।
पूरा ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम को सर्वप्रथम किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? आंसर करेंगे पूरा ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? Option A APJ Abdul Kalam, option B Manmohan Singh, option C M S Swaminathan, option D Atal Bihari Vajpayee. तो आंसर करेंगे पूरा ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम को सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था? तो आंसर होगा एपीजे अब्दुल कलाम। याद रखेंगे पूरा ग्रामीण विकास से संबंधित कार्यक्रम को किनके द्वारा शुरू किया गया था? APJ Abdul Kalam, option number A. देश के सभी जिलों में कार्यान्वित किया जा रहा कार्यक्रम है। आंसर करेंगे देश के सभी जिलों में कार्यान्वित किया जा रहा कार्यक्रम कौन सा है? Option A Navodaya Vidyalaya, option B Rajiv Gandhi Gramin Vidyutikaran Yojana, option C Sarva Shiksha Abhiyan, option D MNREGA. तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, देश के सभी जिलों में कार्यान्वित किया जा रहा कार्यक्रम कौन सा है? तो याद रखना है सर्व शिक्षा अभियान। ठीक है, देश के सभी जिलों में कार्यान्वित किया जा रहा कार्यक्रम कौन सा है? तो याद रखेंगे सर्व शिक्षा अभियान देश के सभी जिलों में कार्यान्वित हो रहा है, ऑप्शन नंबर सी। भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? आंसर करेंगे भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? Option A Rajiv Awas Yojana, option B Indira Awas Yojana, option C Bharat Nirman, option D इनमें से कोई नहीं। तो आंसर करेंगे भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए कौन सा योजना शुरू किया गया है? तो आपका सही आंसर होगा राजीव आवास योजना। ठीक है, भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए राजीव आवास योजना शुरू किया गया है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत के शहरों को गंदी बस्ती रहित बनाने के लिए राजीव आवास योजना शुरू किया गया, ऑप्शन ए। भारत के समतल प्रदेश में स्थित गांव प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत आते हैं यदि उस गांव की जनसंख्या डैश से अधिक हो। तो आंसर करेंगे भारत के समतल प्रदेश में स्थित गांव प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत आते हैं यदि उस गांव की जनसंख्या डैश से अधिक हो। Option A 500, option B 1000, option C 1500, option D 2000। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? 1000। याद रखेंगे भारत के समतल प्रदेश में स्थित गांव प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत आते हैं यदि उस गांव की जनसंख्या 1000 से अधिक हो, ऑप्शन नंबर बी।
Mahatma Gandhi राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम के अंतर्गत कार्यरत कामगारों की मजदूरी अब डैश पर आधारित है। ऑप्शन ए थोक मूल्य सूचकांक पर, ऑप्शन बी बैंकों की मूल उधार दर पर, ऑप्शन सी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर, option D multi commodity ex exchange सूचकांक पर। तो आंसर करेंगे महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार ग्रामीण अधिनियम के अंतर्गत कार्यरत कामगारों की मजदूरी अब किस पर निर्भर करती है? तो आपका सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी याद रखना, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। ठीक है, याद रखेंगे महात्मा गांधी राष्ट्रीय महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार अधिनियम के अंतर्गत कार्यरत कामगारों की मजदूरी अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित है। Option number B, sorry option C. ठीक है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सी योजना भारत सरकार द्वारा आरंभ नहीं की गई है? आपको बताना है इनमें से कौन सा स्कीम भारत सरकार के द्वारा स्टार्ट नहीं किया गया है। ऑप्शन ए वृद्धावस्था पेंशन योजना, ऑप्शन बी भारत निर्माण योजना, ऑप्शन सी जीवन तरंग योजना, ऑप्शन डी स्वच्छ जल योजना। तो काफी आसान सवाल है। तो आप जानते हैं भारत सरकार के द्वारा वृद्धावस्था पेंशन योजना, भारत निर्माण योजना, स्वच्छ जल योजना प्रारंभ किया जा चुका है, लेकिन जीवन तरंग योजना नहीं चलाया गया है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो याद रखना है भारत सरकार द्वारा आरंभ नहीं किया गया है कौन सा? जीवन तरंग योजना, ऑप्शन सी। भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस कल्याण योजना का आरंभ किया है? तो आंसर करेंगे भारत सरकार के द्वारा निम्नलिखित में से किस कल्याण योजना का आरंभ किया गया है आपको बताना है। ऑप्शन ए Jeevan Aadhaar, option B Jeevan Komal, option C मध्यान्ह भोजन व्यवस्था, ऑप्शन डी जीवन अमृत योजना। ठीक है, तो यहाँ आंसर क्या होगा आप बताएंगे। तो भारत सरकार के द्वारा किल भारत सरकार के द्वारा किस कल्याण योजना का आरंभ किया गया है? तो याद रखेंगे मध्यान्ह भोजन व्यवस्था, mid day meal arrangement, option number C. Karl Marx की पुस्तक दास कैपिटल किस वर्ष प्रकाशित हुई? आपको पता होगा दास कैपिटल पुस्तक के लेखक कौन है? कार्ल मार्क्स। ठीक है, और दास कैपिटल पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए अठारह में, ऑप्शन बी अठारह में, ऑप्शन सी अठारह सड़सठ में, ऑप्शन डी अठारह सौ बहत्तर में। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा दास कैपिटल पुस्तक के लेखक हैं कार्ल मार्क्स और दास कैपिटल पुस्तक अठारह सड़सठ में पब्लिश हुआ था। ठीक है, तो याद रखेंगे कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल अठारह सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल अठारह सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। Answer option number C.
अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आप याद रख सकते हैं, जैसे वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है। ठीक है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? Adam Smith. Wealth of Nation पुस्तक के लेखक कौन है? Adam Smith. Wealth of Nation पुस्तक के लेखक कौन है? Adam Smith. अगला आपसे पूछ सकता है फाउंडेशन ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, आप बताएंगे foundation of foundation of economic analysis, foundation of economic analysis पुस्तक के लेखक कौन है? याद है? तो याद रखना है सैमुअल्सन, सैमुअल्सन, ठीक है, सैमुअल्सन। तो फाउंडेशन ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस पुस्तक के लेखक कौन है? सैमुअल्सन, याद रखिएगा। अगला सवाल पूछता है यहां से कि प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो बताएंगे प्रिंसिपल्स प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखेंगे मार्शल। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? मार्शल। प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक मार्शल, याद रखिएगा। अगला सवाल यहाँ पे याद रखना है, दास कैपिटल पुस्तक के लेखक आप जानते हैं कार्ल मार्क्स, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए तो अगला सवाल देखते हैं। आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार गंदी बस्तियों की सबसे अधिक संख्या निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो आंसर करेंगे आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय द्वारा एक आंकड़ा जारी किया गया है और इसमें गंदी बस्तियों की सबसे अधिक संख्या किस राज्य में स्थित है बताया गया है, आपको बताना है। तो आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय द्वारा, ठीक है, गंदी बस्तियों की सबसे अधिक संख्या किस राज्य में है? तो याद रखना है आंध्र प्रदेश में। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो याद रखेंगे आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय के द्वारा एक आंकड़ा जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि गंदी बस्तियों की सबसे अधिक संख्या Andhra Pradesh, option number D. कुछ सवाल यहां से हम लोग रिवीजन कर सकते हैं। गरीबी से बहुत सारा सवाल आपका एग्जाम में पूछता है, जैसे आपसे पूछेगा, ठीक है, भारत में गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है? आपको बताना है गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है। गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है?
गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है? गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है? तो याद रखना है कैलोरी प्राप्ति से, कैलोरी प्राप्ति से, ठीक है, कैलोरी प्राप्ति से, कैलोरी प्राप्ति से। तो याद रखेंगे भारत में गरीबी को किस रूप में परिभाषित किया गया है, तो कैलोरी प्राप्ति से याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है डांडेकर, डांडेकर रथ फार्मूला किससे संबंधित है? आंसर करेंगे डांडेकर रथ फार्मूला किससे संबंधित है? डांडेकर रथ फार्मूला किससे संबंधित है? तो याद रखेंगे डांडेकर रथ फार्मूला किससे संबंधित है? तो गरीबी रेखा के निर्धारण से। इंपॉर्टेंट सवाल है, गरीबी रेखा के निर्धारण से, गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है डांडेकर रथ फार्मूला, ठीक है, गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है डांडेकर रथ फार्मूला, याद रखेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल यहां से एक और पूछ सकता है, आय के वितरण की विषमता या विषमता के माप का सर्वाधिक प्रचलन विधि कौन सा है? जितना लिख रहे हैं सारा इंपॉर्टेंट आ चुका है। आय के वितरण की विषमता, आय के वितरण की असमानता बोल सकते हैं हम लोग, आय के वितरण की असमानता, आय के वितरण की असमानता के माप, आय के वितरण की असमानता की माप, ठीक है, किस विधि द्वारा की जाती है? तो गिनी गुणांक द्वारा, गिनी गुणांक द्वारा। तो याद रखेंगे आय के वितरण की असमानता का माप गिनी गुणांक विधि द्वारा किया जाता है। आय के वितरण की असमानता का माप गिनी गुणांक द्वारा किया जाता है, याद रखेंगे। अगला सवाल पूछता था लकड़वाला समिति, आप लोग जानते होंगे, पूछता एग्जाम में कि लकड़वाला समिति का गठन क्यों किया गया था? लकड़वाला समिति का गठन, लकड़वाला समिति, ठीक है, लकड़वाला समिति का गठन क्यों किया गया था? तो याद रखेंगे लकड़वाला समिति का गठन, लकड़वाला समिति का गठन, ठीक है, लकड़वाला समिति का गठन गरीबी की माप के लिए किया गया था, गरीबी की माप के लिए, ठीक है, गरीबी की माप के लिए। और लकड़वाला समिति का गठन कब किया गया था आपको बताना है, 1989 में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है लकड़वाला समिति का गठन कब किया गया था? 1989 में। तो याद रखेंगे वर्ष 1989 में गरीबी की माप के लिए, भारत में गरीबी की माप के लिए लकड़वाला समिति का गठन किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। एक और सवाल पूछता है यहां से, ध्यान दीजिएगा, निर्धनता का दुष्चक्र, निर्धनता, निर्धनता का दुष्चक्र सिद्धांत किसने दिया? निर्धनता का दुष्चक्र सिद्धांत किसने दिया? दुष्चक्र सिद्धांत किसने दिया? तो निर्धनता का दुष्चक्र सिद्धांत किसने दिया आपको बताना है। तो याद रखना है प्रोफेसर रैगनर, रैगनर नक्शे ने दिया, प्रोफेसर रैगनर नक्शे द्वारा, ठीक है। तो ये सवाल याद रखिएगा कि निर्धनता का दुष्चक्र सिद्धांत किसने दिया, तो निर्धनता का दुष्चक्र सिद्धांत प्रोफेसर रैगनर नक्शे ने दिया, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया? गरीबी उन्मूलन का नारा, गरीबी उन्मूलन का नारा, यहाँ से बहुत सवाल पूछता है इसलिए हम थोड़ा बता दे रहे हैं। गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के द्वारा दिया जाता है, दिया गया है? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया? तो याद रखेंगे फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी उन्मूलन का नारा दिया था, पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल देखते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप याद रखिएगा। गरीबी उन्मूलन का नारा पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था। और गरीबी के आकलन के लिए बहुत सारा समिति का गठन किया गया था, जैसे लकड़वाला समिति गरीबी का निर्धारण करने के लिए, सुरेश तेंदुलकर समिति गरीबी के आकलन के लिए, सी रंगराजन समिति गरीबी के आकलन के लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में। कार्ल मार्क्स निम्नलिखित में से किस देश के निवासी थे? तो कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे? Option A Germany, option B Holland, option C France, option D Britain. तो कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे आपको बताना है। तो फटाफट आंसर करेंगे, कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? कार्ल मार्क्स जर्मनी के निवासी थे। याद रखेंगे कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे? तो कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल नामक पुस्तक की रचना की थी। कार्ल मार्क्स जर्मनी के निवासी थे, ऑप्शन ए। ट्रिप्स और ट्रिम्स पद संबंधित है, आपको बताना है ट्रिप्स और ट्रिम्स शब्द किससे संबंधित है? Option A IMF, option B W WTO, option C IRDB, option D IDA। तो आपको बताना है कि ट्रिप्स और ट्रिम्स पद जो है, शब्द जो है किससे संबंधित है? तो सही आंसर होगा WTO, world trade organisation से संबंधित है। तो याद रखेंगे ट्रिम्स और ट्रिम्स और ट्रिप्स शब्द किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा ट्रिम्स और ट्रिप्स शब्द WTO यानी विश्व व्यापार संगठन से संबंधित है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए याद, सॉरी ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, ठीक है। अब यहां से सवाल क्या बन सकता है, WTO का स्थापना कब हुआ था, विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ था, आपको बताना है। विश्व व्यापार संघ का स्थापना कब हुआ था, ठीक है, विश्व व्यापार संगठन का स्थापना कब हुआ था? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में। याद रखेंगे इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है। और विश्व व्यापार संगठन में अभी कितना सदस्य है? तो अभी एक सौ चौंसठ सदस्य है विश्व व्यापार संगठन में, याद रखना है। और इसका नवीनतम सदस्य कौन बना है? अफगानिस्तान, याद रखिएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी WTO। अब कुछ सवाल आपको बता रहे हैं जो एग्जाम में बहुत पूछता है, ठीक है, संगठन से ही बहुत सारा सवाल पूछता है। आपसे पूछेगा ब्रेटन वुड्स समझौते के फलस्वरूप किन दो अंतर्राष्ट्रीय संस्था का स्थापना हुआ था, ठीक है। आप बताएंगे इस सवाल का answer, Bretton Wood, Bretton Woods, ठीक है, ब्रेटन वुड्स समझौता, ब्रेटन वुड्स समझौता के परिणाम स्वरूप, ठीक है, ब्रेटन वुड्स समझौते के परिणाम स्वरूप ब्रेटन वुड्स समझौते के परिणाम स्वरूप, ठीक है, ब्रेटन वुड्स समझौते के परिणाम स्वरूप, ठीक है, स्थापना हुआ था, स्थापना हुआ था किसका किसका आपको पूछेगा, ब्रेटन वुड्स समझौते के परिणाम स्वरूप किसका किसका स्थापना हुआ था। तो एक तो आईएमएफ आप याद रखिएगा, आईएमएफ मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, और दूसरा याद रखना है विश्व बैंक। समझ में आया? तो ये दोनों याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछेगा आईएमएफ की स्थापना किस समझौते के बाद हुई थी, तो आईएमएफ की स्थापना जो है ब्रेटन वुड सम्मेलन के बाद हुआ था। विश्व बैंक की स्थापना ब्रेटन वुड्स समझौते के बाद, ठीक है। तो ब्रेटन वुड्स समझौते के फलस्वरूप दो अंतर्राष्ट्रीय संस्था का स्थापना हुआ था, एक तो आईएमएफ और दूसरा विश्व बैंक। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला सवाल पूछता है विश्व बैंक के पहले अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है विश्व बैंक के पहले अध्यक्ष कौन थे, विश्व बैंक के यानी वर्ल्ड बैंक के पहले अध्यक्ष कौन थे? वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है आपको पता ही होगा, वाशिंगटन डीसी में। आईएमएफ का भी हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी और विश्व बैंक का हेडक्वार्टर भी है वाशिंगटन डीसी में, है ना। तो विश्व बैंक का हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी। और अगर पूछेगा विश्व बैंक के पहले अध्यक्ष कौन थे, यूजीन मेयर। याद रखेंगे विश्व बैंक के पहले अध्यक्ष कौन थे, विश्व बैंक के पहले अध्यक्ष थे यूजीन मेयर, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल पूछ सकता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना, ठीक है, यानी आईएमएफ, आईएमएफ की स्थापना, आईएमएफ की स्थापना किस योजना प्रारूप के आधार पर की गई थी? आईएमएफ की स्थापना किस योजना प्रारूप के आधार पर की गई थी? तो याद रखिएगा Harry Harry D White, Harry D White, Harry D White, ठीक है, हैरी डी वाइट ने इसका योजना का प्रारूप तैयार किया था। तो याद रखिएगा आईएमएफ की स्थापना का श्रेय किसको जाता है अगर पूछेगा, श्रेय व्यक्ति में नाम दे अगर, तो याद रखेंगे आईएमएफ की स्थापना का श्रेय हैरी डी वाइट को जाता है, ये अमेरिका के हैं, याद रखेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो इस सवाल को भी आप याद रखिएगा। बाकी बहुत सारा सवाल बनता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक में क्या अंतर है, तो ध्यान से सुनिएगा। विश्व बैंक द्वारा सदस्य देशों के संतुलित विकास हेतु दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है। याद रखेंगे कि विश्व बैंक द्वारा जो भी सदस्य देश हैं उसके मतलब जो सदस्य देश हैं उनको दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है, यानी काफ़ी लंबे समय के लिए ऋण देता है विश्व बैंक अपने सदस्यों को। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा सदस्य देशों के भुगतान शेष की प्रतिकूलता को अनुकूल बनाने के लिए कम समय के लिए ऋण उपलब्ध कराया जाता है। तो याद रखिएगा विश्व बैंक अपने सदस्यों को लंबे समय के लिए ऋण देता है, जबकि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अपने सदस्यों को अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराता है। इंपॉर्टेंट है, पूछता है, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। बाकी और भी बहुत सारा सवाल बन सकता है यहाँ से, जो संस्था वगैरह है वहां से बहुत सारा सवाल बनता है, ठीक है। जैसे पूछ सकता है आपसे विश्व बैंक का स्थापना कब हुआ था, 1944 में, हेडक्वार्टर कहाँ है, वाशिंगटन डीसी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का स्थापना कब हुआ था, 1945, हेडक्वार्टर कहाँ है, वाशिंगटन डीसी। एशियाई विकास बैंक पूछ सकता है आपसे, एडीबी, आप लोग जानते होंगे एडीबी यानी एशियाई विकास बैंक, है ना। तो एशियाई विकास बैंक का स्थापना कब हुआ था, एडीबी, एडीबी का स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासठ में। एशियाई विकास बैंक का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासठ में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मनीला में। तो याद रखेंगे एशियाई विकास बैंक का स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है, याद रखेंगे। आसियान से भी सवाल पूछता है बहुत ज़्यादा। आसियान का फुल फॉर्म क्या होता है? दक्षिण एशियाई, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ। आसियान का फुल फॉर्म होता है दक्षिण एशियाई पूर्वी देशों का संघ, ठीक है, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ आसियान का फुल फॉर्म हो गया। Association of South East Asian Nation, है ना, आसियान का फुल फॉर्म होता है association of South East Asian Nation, association of nation. अब पूछेगा आसियान का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ था? आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आसियान का हेडक्वार्टर जकार्ता में। आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जकार्ता में। इसमें कितने सदस्य हैं? ये इंपॉर्टेंट है, दस सदस्य है इसका। आसियान का दस सदस्य है, याद रखेंगे, ठीक है। तो आसियान यानी दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ, इसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ, हेडक्वार्टर जकार्ता, दस सदस्य है इसमें, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। इंदिरा आवास योजना किन लोगों को आवास में सहायता देने वाली योजना है? आंसर करेंगे इंदिरा आवास योजना किन लोगों को आवास में सहायता देने वाली योजना है? ऑप्शन ए विकलांगों को आवास, ऑप्शन बी अनाथों को आवास, ऑप्शन सी गरीब ग्रामीणों को आवास, ऑप्शन डी गरीब नगरवासियों को आवास। तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं इंदिरा आवास योजना के तहत गरीब ग्रामीणों को आवास दिया जाता है, तो इंदिरा आवास योजना गरीब ग्रामीणों को आवास, ऑप्शन नंबर सी। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? आपको बताना भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? ऑप्शन ए 1936 ईस्वी, ऑप्शन बी 1946 ईस्वी, ऑप्शन सी 1956 ईस्वी, ऑप्शन डी 1948 ईस्वी। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो आप याद रखेंगे 1948 में। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया? तो भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में लागू किया गया, याद रखेंगे, ठीक है। एक सवाल का आप आंसर कीजिएगा, बहुत पूछा जाता है, आपसे पूछ सकता है कि ईयर से संबंधित एक क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। जैसे आपसे पूछ सकता है कि कृषि मूल्य आयोग का नाम परिवर्तित करके कृषि लागत और मूल्य आयोग यानी सीएसीपी कब किया गया? तो याद रखिएगा कृषि मूल्य आयोग का नाम बदलकर कृषि लागत और मूल्य आयोग सीएसीपी कब किया गया? उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? कृषि मूल्य आयोग, ये इंपॉर्टेंट है, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना, ठीक है। तो कृषि मूल्य आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। कहाँ हुआ, कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में। तो याद रखेंगे कृषि मूल्य आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। और कृषि मूल्य आयोग का नाम बदल के क्या किया गया है? तो याद रखेंगे इसका नया नाम क्या कर दिया गया है? तो कृषि मूल्य आयोग का ही नया नाम है क्या नाम है इसका नया नाम? CACP। समझ में आया? CACP मतलब कृषि लागत और मूल्य आयोग, ठीक है। तो कृषि मूल्य आयोग का स्थापना 1965 में किया गया और कृषि मूल्य आयोग का नाम बदलकर CACP यानी बोल सकते हैं हम लोग कृषि लागत और मूल्य आयोग किया गया है 1985 में। और अगर पूछे CACP का हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो CACP का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, याद रखिएगा। आधार एक कार्यक्रम है, आधार एक कार्यक्रम है। ऑप्शन ए वरिष्ठ नागरिकों की सहायता के लिए, ऑप्शन बी किशोरियों को पोषण सहायता उपलब्ध कराने हेतु, ऑप्शन सी सामान्य जन को सामाजिक सुरक्षा प्रशिक्षण हेतु, ऑप्शन डी सामाजिक ऑप्शन डी भारतीय नागरिकों को पहचान कराने हेतु। तो आधार एक कार्यक्रम है, आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं आधार एक कार्यक्रम है भारतीय नागरिकों को पहचान कराने हेतु, तो, तो याद रखना है टू आइडेंटिफाई इंडियन सिटीजन्स, ठीक है। तो आधार एक कार्यक्रम है भारतीय नागरिकों को पहचान कराने हेतु, ऑप्शन डी। मॉडवेट संबंधित है, ऑप्शन ए उत्पाद कर से, ऑप्शन बी मूल्यवर्धित कर से, ऑप्शन सी धन कर से, ऑप्शन डी आय कर से। तो मॉडवेट किससे संबंधित है आपको बताना है। तो मॉडवेट याद रखना है वैल्यू एडेड टैक्स यानी मूल्यवर्धित कर से संबंधित है। पूछे अगर एग्जाम में कि मॉडवेटेड किससे, मॉडवेट किससे संबंधित है, तो मॉडवेट वैल्यू एडेड टैक्स मूल्यवर्धित कर से संबंधित है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। मध्यान्ह भोजन योजना संबंधित है, mid day meal scheme is not related to. मध्यान्ह भोजन योजना किससे संबंधित नहीं है आपको बताना है, मध्यान्ह भोजन योजना संबंधित नहीं है। Option A educational advancement, option B social equality, option C right to food, option D infant nutrition. तो मध्यान्ह भोजन योजना किससे संबंधित नहीं है? तो आपको याद रखना है मध्यान्ह भोजन योजना भोजन के अधिकार से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो मध्यान्ह भोजन योजना किससे संबंधित नहीं है? भोजन के अधिकार से संबंधित नहीं है। बाकी ऑप्शन नंबर ए, बी और डी तीनों से संबंधित है, यानी शैक्षणिक उन्नतिकरण से संबंधित है, सामाजिक समानता से संबंधित है, शिशु पोषण से भी संबंधित है, लेकिन राइट टू फूड ऐसा कुछ है नहीं। तो मध्यान्ह भोजन योजना किससे संबंधित नहीं है? भोजन के अधिकार से संबंधित नहीं है। निम्नलिखित में से किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है? तो सिंपल सा सवाल है। Option A Malthus, option B Robinson, option C Ricardo, option D Adam Smith. तो आप जानते हैं कि अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है एडम स्मिथ को, ठीक है। अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है एडम स्मिथ को। भारत में सबसे पहले किस राज्य में मूल्य वृद्धि कर लागू किया गया? तो आंसर करेंगे सबसे पहले मूल्य वृद्धि कर किस राज्य में लागू किया गया था? सबसे पहले वैल्यू एडेड टैक्स यानी VAT, जिसको हम लोग बोलते हैं वैल्यू एडेड टैक्स, तो सबसे पहले VAT किस राज्य में लागू किया गया था? मूल्य वृद्धि कर कहाँ लागू किया गया था? Option A Jharkhand, option B Delhi, option C Haryana, option D Goa. तो आपका सही आंसर क्या होगा? याद रखना है सबसे पहले मूल्य वृद्धि कर हरियाणा में लागू किया गया था, ठीक है। तो सबसे पहले मूल्य वृद्धि कर या वैल्यू एडेड टैक्स हरियाणा में लागू किया गया था, ऑप्शन सी।
The future of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book the future of India? तो आपको बताना है द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Vimal Jalan, option B Deepak Chopra, option C Amitabh Ghosh, option D M K Singh. The future of India पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा? द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक हैं विमल जालान। क्या होगा आंसर? विमल जालान। तो याद रखेंगे द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? विमल जालान। तो याद रखेंगे द फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक Vimal Jalan, option number A. अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? आपको बताना है, काफी अच्छा सवाल है। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? Option A Alfred Nobel, option B Sweden का central bank, option C Nobel समिति, ऑप्शन डी विश्व बैंक। अगर आपसे पूछता नोबेल पुरस्कार की स्थापना तो आप आंसर करते हैं नोबेल पुरस्कार की स्थापना अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा की गई थी, है ना। नोबेल पुरस्कार की स्थापना बोलता तो आप जानते हैं कि नोबेल पुरस्कार की स्थापना अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल के द्वारा किया गया था 1901 ईस्वी में, है ना। नोबेल पुरस्कार की स्थापना 1901 में अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल के द्वारा किया गया था और अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट के आविष्कार की थी। अल्फ्रेड बर्नार्ड ने डायनामाइट का आविष्कार किया था, याद रखेंगे। तो नोबेल पुरस्कार की स्थापना स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल ने 1901 ईस्वी में किया था, याद रखना है। और अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। लेकिन अगर पूछेगा इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया तो याद रखिएगा स्वीडन के सेंट्रल बैंक ने, ठीक है। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जो है स्वीडन के सेंट्रल बैंक के द्वारा शुरू किया गया था। आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आपको पता होगा कि जो नोबेल पुरस्कार शुरू किया गया था तो वो पांच क्षेत्र में दिया जाता था। शुरू में नोबेल पुरस्कार पांच क्षेत्र में दिया जाता था, लेकिन इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया, ठीक है। तो इस चीज को आप याद रखिएगा कि पहले नोबेल पुरस्कार पांच क्षेत्रों में दिया जाता था। अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार स्वेरिजेस रिक्स बैंक स्वीडिश बैंक द्वारा अपनी 300वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में शुरू किया गया था। उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार शुरू किया गया था, लेकिन पहली बार इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में दिया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार स्वीडन के सेंट्रल बैंक के द्वारा शुरू किया गया था उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में और पहली बार इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था, याद रखेंगे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी याद रखना है, ठीक है। Golden golden handshake golden handshake scheme किससे संबंधित है? ऑप्शन ए विदेशी कंपनियों को आमंत्रित करना, ऑप्शन बी सार्वजनिक उद्यमों में निजी निवेश, ऑप्शन सी संयुक्त उद्यम स्थापित करना, ऑप्शन डी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति। तो गोल्डन हैंडशेक स्कीम जो है किससे संबंधित है आपको बताना है। तो गोल्डन हैंडशेक स्कीम किससे संबंधित है? तो याद रखेंगे स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से संबंधित है। तो गोल्डन हैंडशेक स्कीम किससे संबंधित है? तो याद रखेंगे गोल्डन हैंडशेक स्कीम स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से संबंधित है, ऑप्शन डी।
योजना पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता है? इंपॉर्टेंट है। From where is the scheme magazine published? Scheme magazine कहां से पब्लिश्ड होता है? योजना पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता है? ऑप्शन ए मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन बी सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन सी प्रकाशन विभाग द्वारा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना योजना पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता है। ठीक है, तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, योजना पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता है, किसके द्वारा होता है? तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा। ठीक है, तो याद रखिएगा योजना पत्रिका का प्रकाशन सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा किया जाता है। वाणिज्यिक पत्रिका वाणिज्य का प्रकाशन कहां से होता है? तो where is the commercial magazine commerce published? Important सवाल है। वाणिज्यिक पत्रिका वाणिज्य का प्रकाशन कहां से होता है? ऑप्शन ए नई Delhi, option B Mumbai, option C Patna, option D New York. तो आपका सही आंसर क्या होगा आप बताएंगे। याद रखना है मुंबई से। ठीक है, तो वाणिज्यिक पत्रिका वाणिज्य का प्रकाशन कहां से होता है? मुंबई से। तो कॉमर्शियल मैगजीन कॉमर्स का प्रकाशन कहां से होता है? मुंबई से। दास कैपिटल किनकी प्रसिद्ध पुस्तक है आपको बताना है, या दास कैपिटल किसकी प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक हैं? यहाँ पे गलती लिखा है, आपको बताना है दास कैपिटल पुस्तक के लेखक कौन है। आप जानते हैं कार्ल मार्क्स, है ना। दास कैपिटल पुस्तक के लेखक कौन है? Karl Marx. Asian drama किनकी प्रसिद्ध पुस्तक है? आपको बताना है एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है। एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? Option A B S Minhas, option B J M Keynes, option C Gunnar Myrdal, option D David. तो आपको पता होगा एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? गुन्नार मिडल। बहुत पूछा जाता है ये। एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? Gunnar Myrdal, option number C याद रखिएगा। फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करेंगे फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक कौन है? फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Jagdish Bhagwati, option B B S Minhas, option C Gunnar Myrdal, option D David Hare. तो फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको याद रखना है जगदीश भगवती। ठीक है, free trade today, free trade today पुस्तक के लेखक कौन है? जगदीश भगवती के द्वारा लिखित पुस्तक है फ्री ट्रेड टुडे। भारत के नियोजित अर्थव्यवस्था पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करेंगे who is the author of the book planned economy of India. Planned economy of India पुस्तक के लेखक कौन है? भारत के नियोजित अर्थव्यवस्था पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Dadabhai Naoroji, option B sir M Visvesvaraya, option C Manmohan Singh, option D K M Munshi. तो बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है इस सवाल का आंसर। तो याद रखेंगे भारत की नियोजित अर्थव्यवस्था पुस्तक के लेखक हैं सर एम विश्वेश्वरैया। ठीक है, तो एम विश्वेश्वरैया जी के द्वारा लिखित पुस्तक है प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया। ठीक है, तो प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक sir M Visvesvaraya, option B.
पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Politics of Charkha? तो आंसर करेंगे पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Ashok Mehta, option B J C Kripalani, option C J B Kripalani, option D इनमें से कोई नहीं। तो पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक के लेखक हैं जे बी कृपलानी। याद रखेंगे पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक के लेखक हैं J B Kripalani, option C. Who is the author of the book India is for sale? Most important सवाल है, इंडिया is for sale पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको बताना है इस सवाल का आंसर, ठीक है। इंडिया is for sale पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया is for sale पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Vikram Seth, option B Khushwant Singh, option C Shobha De, option D Chitra Subramaniam. तो इंडिया is for sale पुस्तक के लेखक कौन है? चित्रा सुब्रमण्यम। याद रखेंगे इंडिया is for sale पुस्तक के लेखक कौन है? Chitra Subramaniam, option number D याद रखेंगे, ठीक है। प्लानिंग एंड दी पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करेंगे प्लानिंग एंड दी पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? Option A David Ricardo, option B B S Minhas, option C Gunnar Myrdal, option D George Bernard Shaw. ठीक है, तो आंसर करेंगे प्लानिंग एंड दी पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? प्लानिंग एंड दी पुअर पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option number B, B S Minhas. ठीक है, तो बी एस मिन्हास के द्वारा लिखित पुस्तक है, याद रखेंगे बी एस मिन्हास के द्वारा लिखित लिखित पुस्तक है प्लानिंग एंड दी पुअर। ठीक है, तो बी एस मिन्हास के द्वारा लिखित पुस्तक है planning and the poor, option number B याद रखेंगे। वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Adam Smith, option B Marshall, option C Pigou, option D Keynes. तो आप जानते हैं वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? एडम स्मिथ। तो याद रखेंगे वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? Adam Smith, option number A याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछे मीन कैम्प किनकी पुस्तक है, आपको पता है मीन कैम्प किनकी पुस्तक है? तो हिटलर, याद रखेंगे एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा है। ठीक है, एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा है मीन कैम्प पूछा जाता है। अगर पूछेगा पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? अरस्तु। पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? अरस्तु। वार एंड पीस पुस्तक के लेखक कौन है? आप जानते हैं लियो टॉल्स्टॉय। ठीक है, तो वार एंड पीस पुस्तक के लेखक कौन है? लियो टॉल्स्टॉय। अगला पूछता है ए पैसेज टू इंडिया, ये बहुत पूछता है। ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको पता है तो आप बताएंगे ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो ई एम फोस्टर। ठीक है, ई एम फोस्टर याद रखेंगे, ई एम Forster, E M Forster के द्वारा लिखित पुस्तक है ए पैसेज टू इंडिया, ठीक है। ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? E M Forster. अगर आपसे पूछे कि एयरपोर्ट पुस्तक के लेखक कौन है? आर्थर हेले, याद रखेंगे एयरपोर्ट पुस्तक के लेखक कौन है? आर्थर हेले। डिवाइन कॉमेडी पुस्तक के लेखक कौन है? दांते। प्रिंसिपिया पुस्तक के लेखक कौन है? न्यूटन, आप जानते हैं प्रिंसिपिया पुस्तक के लेखक कौन है? न्यूटन, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा मदर पुस्तक के लेखक कौन है? मैक्सिम गोर्की, याद रखेंगे मदर पुस्तक के लेखक कौन है? मैक्सिम गोर्की, ठीक है। और मदर इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? कैथरीन मेयो। तो आप इसको लिख सकते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अगर आपसे पूछे मदर इंडिया, तो मदर इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? Catherine Mayo, Catherine Mayo. Mother India पुस्तक के लेखक कौन है? Catherine Mayo. और मदर पुस्तक के लेखक पूछेगा तो मदर पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। मदर पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। तो अभी तुरंत बताएं, आपको बताना है मदर पुस्तक के लेखक कौन है। तो फटाफट कमेंट करें मदर पुस्तक के लेखक कौन है। मैक्सिम गोर्की, बिल्कुल सही, याद रखना है मदर पुस्तक के लेखक कौन है? Maxim Gorky, Maxim Gorky. तो आसानी से याद हो जाएगा, लेकिन कंफ्यूजन नहीं करना है एग्जाम में, ठीक है। मदर अलग पुस्तक है, मदर इंडिया अलग पुस्तक है, ठीक है। तो मदर इंडिया पुस्तक के लेखक कैथरीन मेयो और मदर पुस्तक के लेखक मैक्सिम गोर्की, ठीक है। राज कमेटी किससे संबंधित है? आपको बताना Raj committee is related to, option A कृषि से, ऑप्शन बी वृहद उद्योग से, ऑप्शन सी लघु उद्योग से, ऑप्शन डी बैंकिंग से। तो राज कमेटी का संबंध किससे है आपको बताना है। राज कमेटी का संबंध किससे है? तो याद रखिएगा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए कृषि से संबंधित है राज कमेटी। तो राज कमेटी का संबंध किससे है? कृषि से, option A. Kelkar task force की सिफारिशों का संबंध किससे है? तो आंसर करेंगे केलकर टास्क फोर्स की सिफारिशों का संबंध किससे है? ऑप्शन ए बैंकिंग से, ऑप्शन बी करों से, ऑप्शन सी विदेशी निवेश से, ऑप्शन डी व्यापार से। तो केलकर टास्क फोर्स की सिफारिशों का संबंध किससे है आपको बताना है। तो याद रखिएगा केलकर टास्क फोर्स की सिफारिशों का संबंध टैक्स से है, कर से है, ठीक है, किससे है? कर से है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है, ठीक है। तो केलकर समिति का संबंध किससे है? तो याद रखेंगे कि केलकर टास्क फोर्स की सिफारिशों का संबंध करों से है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित समितियों में से किस समिति ने भारत में वित्तीय क्षेत्र सुधारों की जानहक की सुझाव दिए? ठीक है, तो which of the following committees examine and suggested financial sector reforms in India, यानी फाइनेंशियल सेक्टर में रिफॉर्म यानी सुझाव या सुधार बोल सकते हैं, फाइनेंशियल सेक्टर में सुधार का सुझाव किस समिति के द्वारा दिया गया वो आपको बताना है। तो भारत में वित्तीय क्षेत्र सुधारों की जांच, ठीक है, जांच, यहाँ पे होगा जांच, जांच और सुझाव किसने की, ठीक है। तो भारत में वित्तीय क्षेत्र सुधारों की जांच किसने की और सुझाव सुझाव किसने दिए, ये आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा नरसिम्हन समिति, ठीक है, याद रखना है नरसिम्हन समिति, ऑप्शन नंबर सी। बहुत इंपॉर्टेंट है नरसिम्हन समिति, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो याद रखिएगा नरसिम्हन समिति बैंकिंग सुधार से संबंधित है, नरसिम्हन समिति बैंकिंग सुधार से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे आप बहुत सारा समिति को लिख भी सकते हैं, जैसे आपसे पूछेगा स्वामीनाथन समिति का संबंध किससे है, स्वामीनाथन समिति, तो आप बताएंगे स्वामीनाथन समिति का संबंध किस क्षेत्र से है। तो स्वामीनाथन समिति पूछेगा तो जनसंख्या नीति, जनसंख्या नीति से संबंधित है स्वामीनाथन समिति, ठीक है, जनसंख्या नीति से संबंधित है स्वामीनाथन समिति। अगला पूछता है आपसे जानकी रमन समिति, जानकी रमन समिति का संबंध किस क्षेत्र से है, जानकी रमन समिति, जानकी रमन समिति का संबंध किस क्षेत्र से है, जानकी रमन समिति, तो जानकी रमन समिति का संबंध किस क्षेत्र से है, प्रतिभूति घोटाला, प्रतिभूति घोटाला। तो याद रखेंगे जानकी रमन समिति का संबंध किससे है, प्रतिभूति घोटाला से संबंधित है, प्रतिभूति घोटा प्रतिभूति घोटाला से संबंधित है, याद रखना है जानकी रमन समिति, ठीक है, प्रतिभूति घोटाला से संबंधित है जानकी रमन समिति, याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है दांत वाला समिति का संबंध किससे है, तो दांत वाला समिति का संबंध किससे है, दांत वाला समिति, ठीक है, दांत वाला समिति का संबंध किससे है, तो बेरोजगारी का अनुमान, याद रखेंगे बेरोजगारी का अनुमान लगाने के लिए, बेरोजगारी, ठीक है, बेरोजगारी का अनुमान लगाने के लिए, बेरोजगारी का अनुमान लगाने के लिए, ठीक है, बेरोजगारी का अनुमान लगाने के लिए दांत वाला समिति का गठन किया गया था। तो दांत वाला समिति बेरोजगारी का अनुमान, याद रखेंगे दांत वाला समिति बेरोजगारी का अनुमान। अगला पूछता है सरकारिया समिति, सरकारिया आयोग या सरकारिया समिति, तो केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंध है उसको स्थापित करने के लिए, उसको सही करने के लिए, ठीक है, सरकारिया आयोग का स्थापना किया गया था। तो केंद्र और राज्य संबंध याद रखेंगे, केंद्र राज्य संबंध, तो केंद्र राज्य के बीच में संबंध को मजबूत करने के लिए सरकारिया समिति का गठन किया गया था, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। अगला यहां से याद रख सकते हैं आप महालनोबिस समिति, तो राष्ट्रीय आय से संबंधित है महालनोबिस समिति, याद रखेंगे महालनोबिस समिति राष्ट्रीय आय से संबंधित है। रंगराजन समिति आपसे पूछेगा, रंगराजन समिति, तो रंगराजन समिति का संबंध किससे है, भुगतान संतुलन, ठीक है, तो भुगतान संतुलन से संबंधित है रंगराजन समिति, तो याद रखिएगा भुगतान संतुलन, ठीक है, भुगतान संतुलन से संबंधित, भुगतान संतुलन से संबंधित है रंगराजन समिति, समझ में आया, तो भुगतान संतुलन से संबंधित है रंगराजन समिति, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला पूछता है राजा चेलिया समिति, तो आप जानते हैं राजा चेलिया समिति का संबंध किससे है, बता देंगे राजा चेलिया समिति, राजा चेलिया समिति, राजा चेलिया समिति का संबंध किससे है, तो याद रखना है कर सुधार यानी टैक्स रिफॉर्म से संबंधित है, समझ में आया। राजा चेलिया समिति का संबंध किससे है, टैक्स रिफॉर्म से है। राजा चेलिया समिति का संबंध किससे है, टैक्स रिफॉर्म से है, याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध किसके पुनर्गठन से है? तो आपको बताना है नरसिम्हन समिति का या नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध किसके पुनर्गठन से है। Option A income tax, option B banking institute, option C sales tax, option D insurance industry. तो नरसिम्हन समिति का संबंध किसके पुनर्गठन से है? तो याद रखना है बैंकिंग संस्थान। ठीक है, नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध किससे है? नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध बैंकिंग संस्थान से है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। भारत में गठित पहली सहकारी समिति थी, इंपॉर्टेंट सवाल है। The first cooperative society was formed in India. Bharat में गठित पहली सहकारी समिति कौन सी थी? ऑप्शन ए साख समिति यानी credit societies, option B marketing societies विपणन समिति, ऑप्शन सी एग्रीकल्चरल सोसाइटी यानी कृषि समिति, ऑप्शन डी होम कमिटी यानी गृह समिति। तो आपको बताना the first cooperative society was, Bharat में गठित पहली सहकारी समिति कौन सी थी? तो भारत में गठित पहली सहकारी समिति थी साख समिति यानी क्रेडिट सोसाइटी। ठीक है, तो भारत में गठित पहली सहकारी समिति थी साख समिति, ऑप्शन नंबर ए। अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति कौन सा है? तो आपको बताना है which is the sorry what is the committee related to indirect tax. अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति कौन सा है? ऑप्शन ए एल के झा समिति, ऑप्शन बी वांचू समिति, ऑप्शन सी रेखी समिति, ऑप्शन डी इनमें से सभी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट सवाल अगर पता है तो बता देंगे। तो याद रखना है अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति कौन सा है? वांचू समिति। ठीक है, वांचू समिति याद रखेगा। अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति कौन सी है? तो वांचू समिति अप्रत्यक्ष कर से संबंधित समिति है वांचू समिति, ऑप्शन बी। कुछ और समिति आप याद रख सकते हैं, जैसे एग्जाम में जो पूछता है खुसरो समिति आपसे पूछेगा किससे संबंधित है? खुसरो समिति, खुसरो समिति। तो खुसरो समिति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो कृषि साख, याद रखेंगे कृषि साख से संबंधित है खुसरो समिति। ठीक है, खुसरो समिति का संबंध कृषि साख से है, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है आपसे भंडारी समिति, भंडारी समिति का संबंध किससे है? भंडारी समिति से संबंधित क्या है? तो भंडारी समिति याद रखना है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्रचना। ठीक है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्रचना, पुनर्संरचना। ठीक है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना से संबंधित है भंडारी समिति। समझ में आया? तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना से संबंधित है भंडारी समिति, याद रखेंगे। ठीक है, अगला पूछता है सुरेश तेंदुलकर समिति, तो आप याद रखिएगा सुरेश तेंदुलकर समिति से संबंधित है गरीबी। ठीक है, गरीबी की जांच के लिए या गरीबी का अनुमान लगाने के लिए सुरेश तेंदुलकर समिति का गठन किया गया था। ठीक है, अगला पूछ सकता है आपसे आबिद हुसैन समिति, आबिद हुसैन समिति, आबिद हुसैन समिति लघु उद्योग से संबंधित है आबिद हुसैन समिति। ठीक है, आबिद हुसैन समिति याद रखेंगे लघु उद्योगों से संबंधित, लघु उद्योगों से संबंधित, ठीक है। तो आबिद समिति का संबंध किससे है? लघु उद्योगों से संबंधित है, आबिद समिति याद रखिएगा। अगर पूछेगा आपसे महाजन समिति, तो महाजन समिति का संबंध था चीनी उद्योग से, आबिद हुसैन समिति का संबंध था लघु उद्योगों से, याद रखेंगे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति है, तो आपको बताना है committee related to public distribution system, ठीक है। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम या सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति कौन सा है? ऑप्शन ए शोधानी समिति, ऑप्शन बी गोईपुरिया समिति, ऑप्शन सी वेणुगोपाल समिति, ऑप्शन डी मालेगाम समिति। तो इसका आंसर क्या होगा आपको बताना है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति कौन सा है? तो आपका सही आंसर होगा सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति है वेणुगोपाल समिति, ऑप्शन नंबर सी। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति है वेणुगोपाल समिति, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। तो याद रखेंगे सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित समिति है वेणुगोपाल समिति, ऑप्शन नंबर सी। औद्योगिक रुग्णता से संबंधित समिति है, आपको बताना है is there a committee related to industrial sickness. औद्योगिक रुग्णता से संबंधित समिति कौन सा है? ऑप्शन ए तिवारी समिति, ऑप्शन बी गोस्वामी समिति, option C both, option D कोई भी नहीं। तो आपको बताना है औद्योगिक रुग्णता से संबंधित समिति कौन सा है। तो आंसर हो जाएगा तिवारी समिति और गोस्वामी समिति, ठीक है, दोनों। तो तिवारी समिति और गोस्वामी समिति का संबंध है इंडस्ट्रियल सिकनेस से, इंडस्ट्रियल सिकनेस से संबंधित समिति तिवारी समिति और गोस्वामी समिति, ऑप्शन नंबर सी। कौन सी समिति औद्योगिक क्षेत्र के क्रियाकलापों से संबंधित नहीं है? आपको बताना है कौन सी समिति औद्योगिक क्षेत्र के क्रियाकलापों से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए हजारी समिति, ऑप्शन बी गोस्वामी समिति, ऑप्शन सी वैद्यनाथ समिति, ऑप्शन डी दत्ता समिति। ठीक है, तो याद रखना है औद्योगिक क्षेत्र के क्रियाकलाप से संबंधित नहीं है वैद्यनाथ समिति, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वैद्यनाथ समिति। ठीक है, बाकी याद रखिएगा हजारी समिति, गोस्वामी समिति और दत्ता समिति औद्योगिक क्षेत्र से संबंधित है, इंडस्ट्रियल सेक्टर से संबंधित है। Answer option C. उन्नीस सौ चौरानवे में जनसंख्या नीति के लिए किस समिति का गठन किया गया? इंपॉर्टेंट है, 1994 में जनसंख्या नीति के लिए किस समिति का गठन किया गया? ऑप्शन ए स्वामीनाथन समिति, ऑप्शन बी गोईपोरिया समिति, ऑप्शन सी नाडकर्णी समिति, ऑप्शन डी दांतेवाला समिति। दांतेवाला समिति बेरोजगारी का अनुमान के लिए बहुत पूछता है, याद रखिएगा दांतेवाला समिति बेरोजगारी का अनुमान के लिए दांतेवाड़ा समिति का स्थापना, दांतेवाड़ा समिति का गठन किया गया था। आ, बेरोजगारी का अनुमान के लिए याद रखिएगा बहुत पूछता है। गोईपुरिया भी बहुत पूछता है, गोईपुरिया समिति। तो गोईपुरिया समिति बैंक सेवा सुधार के लिए, याद रखिएगा बैंकिंग सेवा में सुधार के लिए गोईपुरिया समिति का गठन किया गया था। लेकिन इस सवाल का आंसर होगा स्वामीनाथन समिति। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, स्वामीनाथन समिति जनसंख्या नीति से संबंधित है, तो पूछता है उन्नीस सौ चौरानवे में जनसंख्या नीति के लिए किस समिति का गठन किया गया? तो याद रखेंगे 1994 में जनसंख्या नीति के लिए स्वामीनाथन समिति का गठन किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। तो क्लास को प्लीज आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे एक बार शेयर कर दीजिए।
निम्न में से कौन सी समिति भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित रही है? आपको बताना है भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित कौन सा समिति है। ऑप्शन नंबर ए विजय केलकर समिति, ऑप्शन बी सुरेश तेंदुलकर समिति, option C S P Gupta Mukherjee, option D Lakdawala समिति। तो आपको बताना भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित समिति कौन सा है। तो याद रखेंगे सुरेश तेंदुलकर समिति। ठीक है, तो भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित समिति कौन सा है? तो सुरेश तेंदुलकर समिति भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित, ऑप्शन नंबर बी। कर सुधार समिति का अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया था? Who was appointed as the chairman of the tax reform committee? तो टैक्स रिफॉर्म्स कमेटी यानी कर सुधार समिति का अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया था? Option A Pranab Mukherjee, option B K P Narasimhan, option C S Janakiram, option D Raja Chelliah. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है सवाल, कर सुधार समिति का अध्यक्ष किन्हें बनाया गया था? टैक्स रिफॉर्म कमेटी का अध्यक्ष किन्हें बनाया गया था? तो आप जानते हैं राजा चेलिया समिति का संबंध टैक्स रिफॉर्म से है, पढ़े होंगे आप लोग कि राजा चेलिया समिति का संबंध टैक्स रिफॉर्म से है। तो यही पूछा भी गया है कि टैक्स टैक्स रिफॉर्म कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो टैक्स रिफॉर्म कमेटी के अध्यक्ष थे राजा चेलिया। याद रखना है टैक्स रिफॉर्म समिति के अध्यक्ष कौन थे? Raja Chelliah, option number D. ठीक है, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? आपको बताना है किस समिति ने, इंपॉर्टेंट है, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी। Which committee recommended the imposition of tax on agricultural holding? Option A Bhoothalingam समिति, ऑप्शन बी वांचू समिति, ऑप्शन सी चेलिया समिति, ऑप्शन डी राज समिति। किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? आपको आंसर करना है। तो आपका सही आंसर होगा राज समिति, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? ऑप्शन नंबर डी राज समिति, याद रखेंगे। चंद्रशेखरन समिति किससे संबंधित है? Chandrasekaran committee is related to option A अंतरिक्ष अभियान से, ऑप्शन बी शेयर से, ऑप्शन सी राजस्व से, ऑप्शन डी शिक्षा से। तो याद रखना है चंद्रशेखरन समिति का संबंध है शेयर से। ठीक है, चंद्रशेखरन समिति का संबंध किससे है? शेयर से, ऑप्शन नंबर बी। नायक समिति की स्थापना का उद्देश्य था, what was the purpose of sitting up setting up the Nayak committee? Nayak committee की स्थापना का उद्देश्य था ऑप्शन ए छोटे पैमाने के उद्योग की साख समस्या की जांच करना, ऑप्शन बी छोटे उद्योग की रुग्णता से संबंधित पहलुओं की जांच करना, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो नायक समिति की स्थापना का उद्देश्य क्या था? दोनों। याद रखेंगे नायक समिति का स्थापना का उद्देश्य था छोटे पैमाने के उद्योगों की साख समस्या की जांच करना, साथ ही साथ छोटे उद्योगों की रुग्णता से संबंधित पहलुओं की जांच करना। तो आंसर क्या होगा? नायक समिति की स्थापना का उद्देश्य था option number C, to examine the credit problem of small scale industry and to examine the aspects related to the sickness of small scale industries. तो आंसर हो जाएगा नायक समिति की स्थापना का उद्देश्य ऑप्शन सी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? तो आबिद हुसैन। भारत सरकार ने देश के 12 राज्यों में 150 उत्कृष्टता गांव बनाने के लिए किस देश की सरकार के साथ हाथ मिलाया है? Option A Israel, option B Sweden, option C Canada, option D America. तो भारत सरकार ने देश के 12 राज्यों में 150 उत्कृष्टता गांव बनाने हेतु किस देश की सरकार के साथ समझौता किया है? तो आपका सही आंसर होगा इजराइल। याद रखेंगे, भारत ने इजराइल के साथ समझौता किया है। ठीक है, तो भारत ने देश के 12 राज्यों में 150 उत्कृष्टता गांव बनाने हेतु इजराइल देश के साथ समझौता किया है। आपका सही आंसर हो जाएगा option number A Israel. Bangladesh के निम्नलिखित में से किस वैक्सीन वैज्ञानिक को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो फटाफट आंसर करेंगे, बांग्लादेश के किस वैक्सीन वैज्ञानिक को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? Option A Mohammad Ahmad Saqib, option B Firdousi Qadri, option C Roberto Lon, option D Steven Munshi. तो फटाफट इस सवाल का आंसर करेंगे। रेमन मैग्सेसे अवार्ड को आप जानते हैं कि एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। याद रखना है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और इस सवाल का आपका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका सही आंसर होगा फिरदौसी कादरी। याद रखेंगे, बांग्लादेश के वैक्सीन वैज्ञानिक फिरदौसी कादरी को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Firdousi Qadri, याद रखेंगे। ठीक है, तो बांग्लादेश के वैक्सीन वैज्ञानिक फिरदौसी कादरी को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, याद रखेंगे। अब यहां से सवाल पूछ सकता है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो याद रखेंगे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फिलीपींस की सरकार के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, तो फिलीपींस की सरकार द्वारा देश के तीसरे राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे को याद करते हुए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी और पहली बार रेमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में दिया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहां से आपका आंसर क्या हो जाएगा? बांग्लादेश के वैक्सीन वैज्ञानिक फिरदौस फिरदौसी कादरी को रेमन मैग्सेसे 2021 से सम्मानित किया गया। इंदौर के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया? तो आपको बताना है इंदौर के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया। Option A Lokmanya Nagar railway station, option B Patalpani railway station, option C Lakshmibai Nagar railway station, option D Mangalia Gaon railway station. तो आपका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो याद रखिएगा सही आंसर हो जाएगा Patal Pani railway station, option number B. कहां पे है? इंदौर मध्य प्रदेश में है पाताल पानी रेलवे स्टेशन। तो पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर याद रखेंगे, पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया है। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो इंदौर मध्य प्रदेश स्थित पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया। निम्नलिखित में से कौन शास्त्रीय संगीत के किराना घराना के संस्थापक हैं? आपको बताना है शास्त्रीय संगीत के किराना घराना का संस्थापक किसे कहा जाता है? Option A Abdul Karim Khan, option B Imdad Khan, option C Prannath, option D Bade Ghulam Ali Khan. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा शास्त्रीय संगीत के किराना घराने के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं अब्दुल रहीम अब्दुल करीम खान। क्या होगा आंसर? अब्दुल करीम खान। तो याद रखिएगा शास्त्रीय संगीत के किराना घराने के संस्थापक थे Abdul Karim Khan, option number A Abdul Karim Khan शास्त्रीय संगीत के किराना घराने के संस्थापक। गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आपको बताना है what is the scientific name of cow. गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? Option A Bos indicus, option B Jafarabadi, option C Sahiwal, option D Lal Sindhi. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं गाय का वैज्ञानिक नाम है बोस इंडिकस। गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो गाय का वैज्ञानिक नाम है Bos indicus, option number A याद रखेंगे। ठीक है, अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है, जैसे पूछेगा मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो आपको बताना है मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो आप जानते होंगे राना टिग्रीना। मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो राना टिग्रीना। ठीक है, मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो राना टिग्रीना, याद रखेंगे मेढक का वैज्ञानिक नाम है राना टिग्रीना। अगला पूछ सकता है बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आपको पता होगा फेलिस डोमेस्टिका। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो याद रखेंगे बिल्ली का वैज्ञानिक नाम है फेलिस डोमेस्टिका। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है? फेलिस डोमेस्टिका, याद रखेंगे। और पूछेगा कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कैनिस फैमिलीरीज, याद रखेंगे कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? कैनिस फैमिलीरीज। ठीक है, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम है कैनिस फैमिलीरीज। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। तो मेढक का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रीना, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस डोमेस्टिका, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम कैनिस फैमिलीरीज याद रखिएगा। गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस जानते हैं आप लोग। मक्खी का वैज्ञानिक नाम पूछता है तो मक्खी का वैज्ञानिक नाम होता है मस्का डोमेस्टिका। मक्खी का वैज्ञानिक नाम होता है मस्का डोमेस्टिका। आम का वैज्ञानिक नाम मैग्नीफेरा इंडिका, आप जानते हैं आम का वैज्ञानिक नाम मैग्नीफेरा इंडिका। अगर आपसे पूछेगा धान का वैज्ञानिक नाम तो आप बताएंगे धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओराइजा सेटिवा। ठीक है, धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओराइजा सेटिवा, याद रखेंगे धान का वैज्ञानिक नाम है ओराइजा सेटिवा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगर पूछे गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है, गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो आप जानते होंगे ट्रिटिकम एस्टिवम। गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? ट्रिटिकम, ठीक है, एस्टिवम। गेहूं का वैज्ञानिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए तो समझ में आ गया गाय का वैज्ञानिक नाम बोस इंडिकस।
A brief history of time पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करेंगे a brief history of time पुस्तक के लेखक कौन है? Option A John Forbes Nash, option B Albert Einstein, option C Stephen Hawkins, option D Russell Crowe. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं a brief history of time पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा स्टीफन हॉकिंस। याद रखेंगे स्टीफन हॉकिंस के द्वारा लिखित पुस्तक है a brief history of time. ठीक है, तो a brief history of time पुस्तक के लेखक Stephen Hawkins, option C. RAMP कार्यक्रम को हाल ही में किस संदर्भ में देखा गया? तो आपको कुछ स्टेटमेंट दिया गया है according to RAMP programme. Option A banking प्रणाली का बेहतर डिजिटल बुनियादी ढांचा, ऑप्शन बी भारत में एमएसएमई की स्थिति में सुधार, ऑप्शन सी कृत्रिम परिस्थितियों के तहत समुद्री आवास की उर्वरता, ऑप्शन डी ढांचागत परियोजनाओं में तेजी। ठीक है, तो आपको यहाँ पे आंसर करना है रैंप कार्यक्रम को हाल ही में किस संदर्भ में देखा गया? तो आप आंसर करेंगे भारत में एमएसएमई की स्थिति में सुधार लाने हेतु रैंप कार्यक्रम लाया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो आपको बताना है अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्शन ए 8 दिसंबर, ऑप्शन बी 9 दिसंबर, ऑप्शन सी 10 दिसंबर, ऑप्शन डी 11 दिसंबर। तो आंसर करेंगे अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी 10 दिसंबर। याद रखेंगे 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा आप जानते हैं 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस भी मनाया जाता है। तो 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस, ठीक है, 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस यानी बोल सकते हैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। तो 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है और 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस भी मनाया जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, आंसर ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसे आपसे पूछ सकता है विजय दिवस कब मनाया जाता है, आपको बताना है विजय दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, विजय दिवस कब मनाया जाता है आपको बताना है। तो याद रखना है 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। आपसे पूछेगा नौसेना दिवस कब मनाया जाता है, नौसेना दिवस, नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 4 दिसंबर। याद रखेंगे कि 4 दिसंबर को नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला पूछेगा विश्व मृदा दिवस यानी वर्ल्ड सॉइल डे कब मनाया जाता है, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो आप जानते हैं, इंपॉर्टेंट है ये सवाल, याद रखेंगे 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला पूछेगा विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना है ग्यारह दिसंबर को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ग्यारह दिसंबर को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर, याद रखेंगे। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखेंगे राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला पूछेगा गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? आपको पता होगा गोवा जो है पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ था, तो गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखेंगे गोवा मुक्ति दिवस उन्नीस दिसंबर को मनाया जाता है। गोवा आज़ाद कब हुआ था? तो गोवा उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को आज़ाद हुआ था पुर्तगालियों से, याद रखेंगे। गोवा आज़ाद कब हुआ था तो पूछेगा अगर, तो याद रखना है गोवा आज़ाद हुआ था उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को। उन्नीस दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है। और गोवा जो आज़ाद हुआ था ऑपरेशन विजय चलाया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। तो ऑपरेशन विजय के द्वारा गोवा को मुक्ति मिला था। गोवा आज़ाद हुआ था उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को, तो उन्नीस दिसंबर को हम लोग गोवा मुक्ति दिवस मनाते हैं, याद रखेंगे। अगला पूछता है किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता होगा चौधरी चरण सिंह जी को याद करते हुए चौधरी चरण सिंह जी के जन्मदिन पर हम लोग किसान दिवस मनाते हैं और किसान दिवस तेईस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो तेईस दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है चौधरी चरण सिंह जी के जन्मदिन पर, याद रखेंगे। अगला पूछेगा राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये भी सवाल याद रखना है चौबीस दिसंबर। चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है। चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। तो सेशन को एक बार प्लीज आप लोग शेयर कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन नाइन्टी फोर्थ अकादमी पुरस्कार में नामित होने वाली भारतीय फिल्म है? तो आपको बताना इनमें से कौन चौरानवेवां अकादमी पुरस्कार में नामित होने वाले फिल्म है। Option A Jai Bhim, option B Marakkar Arabi Kadale Singh मरा, Marakkar Arabi Kadhalikka Singam, option C Karnam, option D एक और दो दोनों। तो याद रखना है कि अकादमी पुरस्कार जो होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑस्कर कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। और अकादमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो अकादमी पुरस्कार की शुरुआत पूछेगा अकादमी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो उन्नीस सौ उनतीस से, याद रखेंगे। अकादमी पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुई थी, तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी से अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। और याद रखना है कि ऑस्कर पुरस्कार National Academy of Motion Pictures Arts and Sciences संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा दिया जाता है और ऑस्कर पुरस्कार का ऑफिशियल नाम एकेडमी अवार्ड ऑफ मेरिट है, याद रखेंगे, ठीक है। तो अकेडमी पुरस्कार या ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की गई थी और चौरानवेवां ऑस्कर अवार्ड में या चौरानवेवां अकेडमी अवार्ड में नामित होने वाली भारतीय फिल्म है जय भीम और मराकर जय भीम और मराकर अरबी कादलते सिंघम, ठीक है। तो बस यहाँ याद रखिएगा सिंघम और जय भीम, तो भी आपको समझ में आ जाएगा, है ना। तो याद रखना है चौरानवेवां ऑस्कर पुरस्कार में नामित होने वाली भारतीय फिल्म है जय भीम और मराकर अरबी कादलते सिंघम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक और दो दोनों, ठीक है। आंसर एक और एक और दो दोनों, ऑप्शन डी। 2022 में आईसीसी अंडर 19 विश्व कप का आयोजन कहां किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। Option A Bharat, option B West Indies, option C Bangladesh, option D England. तो आपको बताना है 2022 में आईसीसी अंडर 19 विश्व कप कहां आयोजित किया गया था। एक तो पूछता है आयोजित कहां किया गया था, फिर पूछेगा जीता कौन, ठीक है। तो जीता कौन? भारत। याद रखेंगे आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 जीता कौन? भारत। उपविजेता कौन रहा? उपविजेता यानी भारत किसको हराकर जीता? तो उपविजेता रहा इंग्लैंड। भारत जो है इंग्लैंड को हराकर जीता था, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और इस सवाल का आंसर क्या होगा? पूछा है कि आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो वेस्ट इंडीज में। समझ में आया? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखिएगा कि 2022 में आईसीसी अंडर 19 विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो वेस्ट इंडीज में आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत ने इंग्लैंड को हराकर जीता। तो अगर पूछे आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2022 कौन जीता? भारत जीता। किसको हराकर? इंग्लैंड को हराकर। और कहाँ आयोजित किया गया था? तो वेस्ट इंडीज। याद रखेंगे answer option number B, answer होगा ऑप्शन बी। हर वर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे कि हर वर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है। सिंपल सा सवाल है, नेशनल मैथमेटिक्स डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 20 दिसंबर, ऑप्शन बी 21 दिसंबर, ऑप्शन सी 22 दिसंबर, ऑप्शन डी 23 दिसंबर। तो आप जानते हैं कि राष्ट्रीय गणित दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है, राष्ट्रीय गणित दिवस। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो याद रखेंगे हर वर्ष राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 दिसंबर को गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है, 22 दिसंबर गणित दिवस, ठीक है, आंसर ऑप्शन सी। अब यहाँ से थोड़ा और रिवीजन हम लोग कर सकते हैं। जैसे आपसे पूछता है एक सवाल, भारतीय तटरक्षक दिवस कब मनाया जाता है? आप बताएंगे भारतीय तटरक्षक दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, भारतीय तटरक्षक दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय तटरक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है एक फरवरी, एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला पूछता है विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को। विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखेंगे दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो एक फरवरी इंपॉर्टेंट है, भारतीय तटरक्षक दिवस एक फरवरी, दो फरवरी विश्व आर्द्र भूमि दिवस याद रखेंगे। अगला इंपॉर्टेंट सवाल बनता है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस याद रखना है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो आप याद रखेंगे दस फरवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। दस फरवरी को, सॉरी दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस और विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस और विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस और विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस, तो याद रखिएगा 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल यहाँ से बनता है कि एक तो आपसे बहुत ज़्यादा जो पूछा जाता है एग्जाम में, आपसे पूछेगा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखिएगा कि 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूछेगा तो आप जानते हैं 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगर पूछे विश्व रक्तदान दिवस तो आप जानते हैं 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 8 जून को महासागर दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला पूछ सकता है आपसे कि विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है, तो आप जानते हैं 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, राष्ट्रीय महिला दिवस पूछेगा, राष्ट्रीय महिला दिवस, राष्ट्रीय महिला दिवस सरोजनी नायडू जी को याद करते हुए राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है। तो इस सवाल को भी जरूर याद रखिएगा कि राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है और 13 फरवरी को ही हम लोग क्या करते हैं, तो विश्व रेडियो दिवस भी मनाते हैं। 13 फरवरी को ही हम लोग विश्व रेडियो दिवस मनाते हैं। तो याद रखेंगे कि राष्ट्रीय महिला दिवस और विश्व रेडियो दिवस, राष्ट्रीय महिला दिवस और विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी को। ठीक है, और अगर पूछे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस तो आप जानते हैं 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्वतंत्रता के बाद विकसित पहला बंदरगाह था? तो आपको बताना इनमें से कौन सा ऐसा बंदरगाह है जो स्वतंत्रता के बाद विकसित पहला बंदरगाह है। ठीक है, तो स्वतंत्रता के बाद विकसित पहला बंदरगाह कौन सा है आपको बताना है। तो यहाँ आपका सही आंसर क्या होगा, कांडला बंदरगाह। याद रखेंगे स्वतंत्रता के बाद विकसित पहला बंदरगाह है कांडला बंदरगाह। कांडला बंदरगाह कहाँ पे है, गुजरात में है कांडला बंदरगाह। और कांडला बंदरगाह एक प्रकार का ज्वारीय बंदरगाह है, याद रखेंगे। अगर पूछे मार्मागोवा बंदरगाह कहाँ पे है, तो मार्मागाओ बंदरगाह गोवा में है। मार्मागाओ बंदरगाह कहाँ पे है, गोवा में है। अगर आपसे पूछे तुतीकोरिन बंदरगाह कहाँ पे है, तो इंपॉर्टेंट है तुतीकोरिन बंदरगाह। तुतीकोरिन बंदरगाह कहाँ पे है, तमिलनाडु में है तुतीकोरिन बंदरगाह। समझ में आया, तमिलनाडु में है तुतीकोरिन बंदरगाह। अगर पूछे एन्नौर बंदरगाह कहाँ पे है, तो एन्नौर बंदरगाह भी याद रखना है कहाँ पे, एन्नौर पोर्ट भी तमिलनाडु में। ठीक है, तुतीकोरिन बंदरगाह तमिलनाडु में है, एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु में है। इसके अलावा बोलेगा चेन्नई बंदरगाह कहाँ पे है, तो ये भी याद रखना है तमिलनाडु में। ठीक है, तो तुतीकोरिन बंदरगाह तमिलनाडु, चेन्नई बंदरगाह तमिलनाडु, एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु, मार्मागोवा बंदरगाह गोवा, कांडला बंदरगाह गुजरात, याद रखिएगा। तो याद रखना है स्वतंत्रता के बाद विकसित पहला बंदरगाह था कांडला बंदरगाह। कांडला बंदरगाह एक प्रकार का ज्वारीय बंदरगाह है और कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या है? दीनदयाल बंदरगाह, याद रखेंगे। ठीक है, अगर पूछेगा पारादीप बंदरगाह कहाँ पे है तो पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में है, याद रखेंगे। पारादीप बंदरगाह कहाँ पे है? उड़ीसा में। न्यू मंगलोर बंदरगाह कहाँ पे है? तो न्यू मंगलोर बंदरगाह कर्नाटक में है। कोचीन बंदरगाह कहाँ पे है? तो कोचीन बंदरगाह केरल में है। ठीक है, कोचीन बंदरगाह कहाँ पे है? केरल में है, याद रखिएगा। मार्ग जिसे अटल सुरंग के नाम से जाना जाता है, मार्ग जिसे अटल सुरंग के रूप में नाम दिया गया है, तो कौन सा ऐसा मार्ग है जिसे अटल सुरंग के नाम से जाना जाता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है। ऑप्शन ए शिपकिला दर्रा, ऑप्शन बी जेलेपला दर्रा, ऑप्शन सी रोहतांग दर्रा, ऑप्शन डी अघिल। तो आप जानते हैं कि रोहतांग दर्रा को रोहतांग दर्रा को अटल सुरंग के रूप में भी जाना जाता है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री रोहतांग दर्रा। अब आपसे पूछेगा रोहतांग दर्रा कहाँ पे है? तो रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पे है? याद रखना है रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और याद रखना है रोहतांग दर्रा किसे जोड़ता है? तो याद रखिएगा रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है। ठीक है, रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है, मनाली को लेह से जोड़ता है, लेह से जोड़ता है। तो रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में। ठीक है, तो रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से एक सड़क मार्ग द्वारा जोड़ता है, इंपॉर्टेंट है। और याद रखना है रोहतांग दर्रा को ही अटल सुरंग के नाम से जाना जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिएगा। अब कुछ दर्रा से भी बहुत सारा सवाल एग्जाम में पूछता है, जैसे आपसे पूछेगा बनिहाल दर्रा जो है कहाँ पे है? बनिहाल दर्रा आपको बताना बनिहाल दर्रा कहाँ पे है, बनिहाल दर्रा कहाँ पे है। तो याद रखना है बनिहाल दर्रा जो है इंपॉर्टेंट है। बनिहाल दर्रा पूछेगा कहाँ पे है और किसको किसको जोड़ता है बनिहाल दर्रा। ठीक है, तो बनिहाल दर्रा याद रखना है जम्मू कश्मीर में है। बनिहाल दर्रा कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, बनिहाल दर्रा कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। बनिहाल दर्रा किसे जोड़ता है? तो श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, बनिहाल दर्रा श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है। याद रखेंगे बनिहाल दर्रा श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है और बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है। बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है। बनिहाल दर्रा श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है, याद रखेंगे। और बनिहाल दर्रा पर ही याद रखना है कि जवाहर सुरंग का निर्माण किया गया है। ठीक है, बनिहाल दर्रा पर ही जवाहर सुरंग का निर्माण किया गया है। जवाहर सुरंग कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। अगला इंपॉर्टेंट सवाल जो आपसे पूछता है नाथुला दर्रा। नाथुला दर्रा पूछेगा कि किस राज्य में है नाथुला दर्रा। ठीक है, नाथुला दर्रा कहाँ पे कहाँ पे आपको बताना है नाथुला दर्रा। नाथुला दर्रा याद रखना है तिब्बत को सिक्किम से जोड़ता है। तो ये कहाँ पे है? सिक्किम, सिक्किम में है। तो तिब्बत को सिक्किम से जोड़ता है, याद रखेंगे तिब्बत को सिक्किम से जोड़ता है, तिब्बत को सिक्किम से जोड़ता है। ठीक है, तो नाथुला दर्रा किसको जोड़ता है? तिब्बत को सिक्किम से जोड़ता है। नाथुला दर्रा कहाँ पे है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम में है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। ठीक है, अगला यहाँ से सवाल बन सकता है, ध्यान दीजिएगा, पूछ सकता है आपसे कि जेलेपला दर्रा कहाँ पे है, तो याद रखिएगा जेलेपला दर्रा सिक्किम में है। जेलेपला दर्रा कहाँ पे है? सिक्किम में है, याद रखिएगा। अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन सा दर्रा है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन सा दर्रा है, ठीक है। तो यहाँ से कुछ दर्रा इंपॉर्टेंट है जो याद रखिएगा। जैसे आपसे पूछेगा यांगयाप दर्रा कहाँ पे है, यांगयाप दर्रा कहाँ पे है, तो याद रखेंगे यामरा यांगयाप दर्रा कहाँ पे है, अरुणाचल प्रदेश में है यांगयाप दर्रा। अगला पूछेगा दीफू दर्रा कहाँ पे है, दीफू दर्रा, तो आप जानते होंगे दीफू दर्रा कहाँ पे है, तो दीफू दर्रा याद रखना है अरुणाचल प्रदेश में है। पांगसाऊ दर्रा कहाँ पे है, पांगसाऊ दर्रा, तो पांगसाऊ दर्रा भी याद रखना है, पांगसाऊ दर्रा कहाँ पे है, अरुणाचल प्रदेश में है। बॉमडीला दर्रा पूछेगा, बॉमडीला दर्रा, बॉमडीला दर्रा कहाँ पे है, तो बॉमडीला दर्रा भी अरुणाचल प्रदेश में है। तो ये चारों दर्रा आपको याद रखना है। पूछेगा बॉमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में, यांगयाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश में, दिफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश में, पांगसाऊ दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, याद रखिएगा। अगर पूछेगा तुजू दर्रा कहाँ पे है, तो तुजू दर्रा मणिपुर में, याद रखेंगे तुजू दर्रा कहाँ पे है, मणिपुर में है। पीर पंजाल कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में है। बनिहाल दर्रा कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में। रोहतांग दर्रा कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में। मुरलिंगला दर्रा कहाँ पे है, उत्तराखंड में। नीति दर्रा कहाँ पे है, उत्तराखंड में, ठीक है। इसके अलावा सिपकिला दर्रा कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में। सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में, बारालाचा दर्रा हिमाचल प्रदेश में, याद रखिएगा, ठीक है। सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश, बारालाचा दर्रा हिमाचल प्रदेश, याद रखिएगा। और रोहतांग दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में है, याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किन्हें फरवरी 2021 में जीवन बीमा निगम के प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया था? Option A Siddhant Mohanty, option B Rajiv Arora, option C Pankaj Jain, option D TC Sushil Kumar. तो 2011 सॉरी 2021 में जीवन बीमा निगम के प्रबंध निर्देशक के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया था? सिद्धांत मोहंती आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आपको कमेंट करना है कि जीवन बीमा निगम के वर्तमान में प्रबंध निर्देशक कौन है, इस सवाल का आप आंसर कमेंट कीजिएगा। और इस सवाल का आंसर क्या है यहाँ पे, फरवरी 2021 में जीवन बीमा निगम के प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया था सिद्धांत मोहंती को, याद रखेंगे। और आप, आपको कमेंट क्या करना है कि वर्तमान में जीवन बीमा निगम के प्रबंध निर्देशक कौन है, ठीक है। 2022 में क्रिकेट के प्रति उनकी सेवा के लिए किन्हें नाइटहुड प्रदान किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। 2022 में क्रिकेट के प्रति उनकी सेवा के लिए कौन से ऐसे महान खिलाड़ी हैं जिन्हें नाइटहुड की उपाधि दी गई? Option A Clive Lloyd, option B Ross Taylor, option C Michael Clarke, option D Azhar Ali. तो याद रखेंगे क्लाइव लॉयड, क्लाइव लॉयड को क्रिकेट के प्रति उनकी सेवा के लिए नाइटहुड प्रदान किया गया। तो बहुत महान प्लेयर हैं क्लाइव लॉयड, आपको पता होगा, नाम सुने होंगे आप लोग। तो क्लाइव लॉयड को नाइटहुड प्रदान किया गया, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उल्लेख करता है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उल्लेख करता है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। ठीक है, ऑप्शन ए अनुच्छेद 79, ऑप्शन बी अनुच्छेद 75, ऑप्शन सी अनुच्छेद 73, ऑप्शन डी अनुच्छेद 77। तो इस सवाल का सही आंसर क्या होगा वो आपको कमेंट करना है। तो याद रखना है आपका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखना है ऑप्शन नंबर बी आर्टिकल 75। क्या होगा? आर्टिकल 75। ठीक है, तो याद रखिएगा संविधान के अनुच्छेद 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेंगे। और मंत्रिपरिषद जो होता है सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, यह भी अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार। ठीक है, समझ में आया। और अगला एक और पूछता है कि संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में क्या है, तो याद रखिएगा संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उनके कार्यों के संपादन और सलाह देने हेतु मंत्रिपरिषद होती है और मंत्रिपरिषद का प्रधान कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। ठीक है, तो अनुच्छेद 75 याद रखना है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है अनुच्छेद 75 के अनुसार। ठीक है, और आपको पता होगा यदि लोकसभा किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित करे अथवा उस विभाग से संबंधित विधेयक को रद्द कर दे तो समस्त मंत्रिमंडल को क्या करना पड़ता है? त्यागपत्र देना पड़ता है, याद रखेंगे। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक और यहां से आर्टिकल लिखिएगा जो एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, आपको बताना होगा कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की कड़ी है, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो अनुच्छेद 78 एग्जाम में पूछा गया, इसको आप याद रखिएगा। अनुच्छेद अठहत्तर, अठहत्तर के अनुसार, 78 के अनुसार पीएम, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और राष्ट्रपति एवं, ठीक है, राष्ट्रपति एवं मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की कड़ी होती है। ठीक है, राष्ट्रपति और एवं मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की मुख्य कड़ी है प्रधानमंत्री, मुख्य संवाद की कड़ी। तो इस सवाल को याद रखिएगा, अनुच्छेद 78 के अनुसार प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति एवं मंत्रिपरिषद के बीच मुख्य संवाद की कड़ी है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए तो अगला सवाल देखते हैं। स्पुतनिक वी विश्व का पहला कोरोना वायरस टीका है जिसे किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया? तो स्पुतनिक नाम से ही समझ में आ गया होगा। तो स्पुतनिक वी विश्व का पहला कोरोना वायरस टीका है जिसे रूस के द्वारा लॉन्च किया गया। तो याद रखेंगे स्पुतनिक वी विश्व का पहला कोरोना वायरस टीका है जिसे रूस के द्वारा बनाया गया, ऑप्शन ए।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो आपको बताना है 2011 के जनगणना के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य है जो जहां पे सबसे अधिक साक्षरता है। तो सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है आपको बताना है। तो सिंपल सा सवाल है, तो आंसर करें सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है। तो आप जानते हैं केरल जो होगा आपका सही आंसर होगा। सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा केरल। ठीक है, सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? Kerala, option number A. राज्य मानवाधिकार आयोग के कितने सदस्य हो सकते हैं अध्यक्ष को छोड़कर? आपको बताना राज्य मानवाधिकार आयोग के कितने सदस्य हो सकते हैं अध्यक्ष को छोड़कर। ऑप्शन ए आठ सदस्य, ऑप्शन बी पांच सदस्य, ऑप्शन सी दो सदस्य, ऑप्शन डी छह सदस्य। तो याद रखिएगा राज्य मानवाधिकार आयोग में अध्यक्ष को छोड़कर दो सदस्य हो सकते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसको याद रखिएगा कि राज्य मानवाधिकार आयोग में अध्यक्ष को छोड़कर दो अन्य सदस्य हो सकते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मुद्रास्फीति का वह मापन क्या है जो अस्थिर मूल्य संचलन झेलने वाली वस्तुओं को शामिल नहीं करता है? तो आंसर करेंगे मुद्रास्फीति का वह मापन क्या है जो अस्थिर मूल्य संचलन झेलने वाली वस्तुओं को शामिल नहीं करता है। ऑप्शन ए खुदरा मुद्रा खुदरा मुद्रा खुदरा मुद्रास्फीति, ऑप्शन बी मूलभूत कोर मुद्रास्फीति, ऑप्शन सी हेडलाइन मुद्रास्फीति, ऑप्शन डी अंतिम मुद्रास्फीति। तो मुद्रास्फीति वह मापन, मुद्रास्फीति का वह मापन क्या है जो अस्थिर मूल्य संचलन झेलने वाली वस्तुओं को शामिल नहीं करती है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? कोर इन्फ्लेशन, यानी मूलभूत कोर मुद्रास्फीति। Answer option number B core inflation. निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम एक राजनीतिक दल से दूसरे में दल बदल के आधार पर संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्यों की अयोग्यता का प्रावधान प्रदान करता है? यानी दल बदल कानून आपको बताना है किस संविधान संशोधन द्वारा लाया गया था, और साथ ही साथ आप ये भी बता दें कि दल बदल कानून जो है किस अनुसूची में है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो आपको पता होगा बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी, ठीक है, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी में दल बदल संबंधी प्रावधान को बताया गया है, और यह किस अनुसूची में है? तो दसवीं अनुसूची में आपको याद रखना है दल बदल संबंधी कानून को जोड़ा गया है, दसवीं अनुसूची। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे दसवीं अनुसूची कब जोड़ा गया, दसवीं अनुसूची कब जोड़ा गया, आपसे पूछेगा एग्जाम में कि दसवीं अनुसूची कब जोड़ा गया, तो याद रखना है कि दसवीं अनुसूची को बावनवां संविधान संशोधन द्वारा, दसवीं अनुसूची को बावनवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट द्वारा उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में जोड़ा गया, और दसवीं अनुसूची में दल बदल से संबंधित प्रावधान बताए गए हैं। आपको पता होगा कि मूल संविधान में आठ अनुसूची था, वर्तमान में बारह अनुसूची है, याद रखिएगा। इसका मतलब है कि नौवां अनुसूची, दसवां अनुसूची, ग्यारहवां अनुसूची और बारहवां अनुसूची संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है, याद रखिएगा। ठीक है, पूछता है एग्जाम में, समझ में आया।
ठीक है, अगर पूछे नौवां अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, तो आप जानते हैं कि मूल संविधान में आठ अनुसूची था और नौवां अनुसूची जो है पहला संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ा गया था। याद रखेंगे कि नौवां अनुसूची को पहला संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में जोड़ा गया। दसवां अनुसूची को बावनवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ पचासी में जोड़ा गया। ग्यारहवां अनुसूची पूछेगा तो आप जानते हैं पंचायती राज सिस्टम से जुड़ा है ग्यारहवां अनुसूची, तो बार बार पूछा जाता है। तो, तो आप जानते हैं कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया, चौहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया, याद रखेंगे। बारहवीं अनुसूची में नगरपालिका, नगर निगम इत्यादि के बारे में बताया गया है और ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज सिस्टम के बारे में बताया गया है। तो इस सवाल का आंसर हो जाएगा बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी दल बदल से संबंधित प्रावधान का उल्लेख करता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा कमांड आधारित इंटरफेस के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम का एक उदाहरण है? तो आंसर करेंगे कमांड आधारित इंटरफेस के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम का एक उदाहरण है। Option A Android, option B Ubuntu, option C M S DOS, option D operating system. तो सिंपल सा सवाल है, आंसर क्या होगा आप बताएंगे। एम एस डॉस, याद रखेंगे कमांड आधारित इंटरफेस के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है एम एस डॉस। ठीक है, तो कमांड आधारित इंटरफेस के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम का एक उदाहरण है Microsoft disk operating system, option number C M S DOS. Bharat सरकार द्वारा प्रायोजित अफगानिस्तान संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया? तो भारत सरकार द्वारा प्रायोजित अफगानिस्तान संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया था? Option A 2019, option B 2015, option C 2020, option D 2010। तो आपको यहाँ पे आंसर करना है, तो सही आंसर क्या होगा? 2015। तो भारत सरकार द्वारा प्रायोजित अफगानिस्तान संसद भवन का उद्घाटन 2015 में किया गया। याद रखेंगे अफगानिस्तान संसद भवन का उद्घाटन 2015 में किया गया था। मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नए यातायात नियमों के अनुसार बिना परमिट के वाहन चलाने पर जुर्माना राशि है। ऑप्शन ए दस हज़ार, ऑप्शन बी दो हज़ार, ऑप्शन सी चार हज़ार, ऑप्शन डी पाँच हज़ार। तो मोटर वाहन संशोधन अधिनियम मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के तहत यातायात नियमों के बिना परमिट के वाहन चलाने पर जुर्माना राशि कितना? दस हज़ार, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में पंचायत में सीटों के आरक्षण के बारे में प्रावधान किए गए हैं? तो कौन सा अनुच्छेद है जो पंचायत में सीटों के रिजर्वेशन से संबंधित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 243 का डी, ऑप्शन बी अनुच्छेद दो सौ पैंसठ, ऑप्शन सी अनुच्छेद 279 ए, अनुच्छेद 239 डबल ए। ठीक है, तो सिंपल सा आपको इसका आंसर करना है।
तो आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 243 डी, क्योंकि आपको पता है अनुच्छेद 243 में क्या है, पंचायती राज सिस्टम से संबंधित प्रावधान है अनुच्छेद 243 में। तो यहाँ पे पूछा है पंचायत में पंचायत में सीटों के आरक्षण के बारे में प्रावधान दिए गए हैं अनुच्छेद 243 डी, आप याद रखेंगे, ठीक है। और तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा याद रखेंगे, तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में भाग नौ में अनुच्छेद भाग नौ में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस क से मूर्धन नौ तक याद रखना है पंचायती राज सिस्टम का उल्लेख किया गया है और अनुसूची 11 में पंचायती राज सिस्टम को जोड़ा गया है, इसको आप याद रखेंगे। और आपको पता होगा भारत में पंचायती राज सिस्टम का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। तो भारत में पंचायती राज का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज सिस्टम से जुड़ा है। भाग नौ पंचायत भाग नौ में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस क से मूर्धन नौ तक याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ आंसर क्या होगा? पंचायत में सीटों के आरक्षण से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद 243 का डी याद रखेंगे। बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, इसके अलावा एम एल एल एम सिंघवी समिति पंचायती राज सिस्टम से जुड़ा है, याद रखिएगा, ठीक है। और बलवंत राय मेहता समिति का स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, अशोक मेहता समिति का स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था। इसके अलावा एम याद रखना है एल एम सिंघवी समिति की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी और ये तीनों समिति जो है पंचायती राज सिस्टम से जुड़ा हुआ था। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछे, ध्यान दीजिएगा, अगर पूछे आपसे आर्टिकल आर्टिकल पूछ दे 110, आर्टिकल 110 में क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो आप जानते हैं धन विधेयक। अनुच्छेद 110 में क्या है, धन विधेयक का उल्लेख याद रखेंगे, अनुच्छेद 110 में धन विधेयक का उल्लेख है, ठीक है। अगला पूछ देगा अगर कि आर्टिकल 123 के तहत क्या होता है, आर्टिकल 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं, ठीक है, याद रखना है। आर्टिकल 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं, राष्ट्रपति क्या करते हैं, अध्यादेश जारी करते हैं। तो याद रखिएगा अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं, अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। अगर आपसे पूछे अनुच्छेद 124 में क्या है, तो सुप्रीम कोर्ट का गठन अनुच्छेद 124 के तहत याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट का गठन अनुच्छेद 124 के तहत। अगर पूछेगा अनुच्छेद 148 तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति अनुच्छेद 148 के तहत, ठीक है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति अनुच्छेद 148 के तहत याद रखेंगे। अगला अगर आपसे पूछेगा कि विधान परिषद का निर्माण और समाप्ति किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, तो याद रखेंगे राज्यों में विधान परिषद की रचना या उनकी समाप्ति का अधिकार संसद के पास होता है और इसका उल्लेख अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में है। तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत राज्यों में विधान परिषद की रचना या समाप्ति का अधिकार संसद के पास होता है, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है राज्यपाल द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है किस अनुच्छेद के तहत, तो अनुच्छेद दो सौ तेरह, 123 में क्या है? राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश, लेकिन 213 में बोलेगा तो राज्यपाल द्वारा अध्यादेश। समझ में आया? तो देखिए क्या किया, दो को पहले कर दिया, उसके बाद एक आ गया, फिर तीन आ गया। तो ये यहाँ कंफ्यूजन नहीं होना है, याद रखना है कि आर्टिकल 123 में बोलेगा तो राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश, और अनुच्छेद 213 बोलेगा तो राज्यपाल द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है अनुच्छेद 213 के तहत। और जस्ट इसके एक बाद है 214 अनुच्छेद। 214 अनुच्छेद में याद रखना है सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था यानी हाई कोर्ट का स्थापना, ठीक है। तो अगर याद रखना है, अगर पूछेगा अनुच्छेद 214 तो अनुच्छेद 214 के अनुसार सभी राज्यों के लिए हाई कोर्ट की व्यवस्था की गई है, याद रखेंगे। और अनुच्छेद 243 में क्या है तो पंचायत, याद रखना है अनुच्छेद 243 में क्या है, पंचायत एवं नगर पालिका के गठन, संरचना, आरक्षण, शक्तियां, इन सब के बारे में अनुच्छेद 243 में बताया गया है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है? इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में। अंतर्राज्यीय परिषद का गठन, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन आप बताएंगे अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा आप जानते हैं अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाता है अनुच्छेद दो के तहत, ठीक है, अनुच्छेद दो के, के तहत, ठीक है। तो केंद्र राज्य संबंधों में विवाद का समाधान करने हेतु, केंद्र और राज्य के बीच में अगर कोई विवाद है तो उसका विवाद का समाधान करने हेतु राष्ट्रपति के द्वारा अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की जाती है अनुच्छेद दो के तहत। बहुत पूछता है, याद रखेंगे। वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग का गठन किया जाता है ना, अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग का गठन किया जाता है। अनुच्छेद दो में क्या है तो भारत में संचित निधि, भारत का जो संचित निधि है तो संचित निधि का उल्लेख है अनुच्छेद दो में। आकस्मिक निधि का उल्लेख है दो सौ सड़सठ में। 280 में क्या है तो वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 में, ठीक है। तो ये सब आपको अनुच्छेद जितना भी है याद करके जाइएगा, एग्जाम में पूछेगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के अनुसार साइबर अपीलीय न्यायाधिकरण के आदेशों से पीड़ित व्यक्ति सीधे डैश से संपर्क कर सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के अनुसार साइबर अपीलीय न्यायाधिकरण के आदेशों से पीड़ित व्यक्ति सीधे निम्नलिखित में से किससे संपर्क कर सकता है, आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या होगा ये आप बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर डी उच्च न्यायालय याद रखिएगा। शहरी भूमि अधिकतम सीमा एवं विनियमन अधिनियम वर्ष डैश में पारित किया गया था। तो आपको बताना है इस सवाल का आंसर। शहरी भूमि अधिनियम, शहरी भूमि अधिकतम सीमा एवं विनियमन विनियमन अधिकतम सॉरी अधिनियम वर्ष कब पारित किया गया था, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1976 में। तो शहरी भूमि अधिकतम सीमा एवं विनियमन अधिनियम वर्ष 1976 में पारित किया गया था, ऑप्शन नंबर डी।
अपन अगला सवाल 1927 के, ठीक है, 1927 के अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन का बहिष्कार का निर्णय कहाँ लिया था? ठीक है, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन है जहां पर इन्होंने साइमन कमीशन के विरोध का फैसला लिया था? ठीक है, तो अपने 1927 के अधिवेशन में, वो जो अधिवेशन है 1927 में हुआ था, तो अपने 1927 के अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन का बहिष्कार करने का निर्णय कहाँ लिया था, ये आपको बताना है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, सही आंसर क्या होगा आप बताएंगे? तो आपका सही आंसर होगा मद्रास। क्या होगा? मद्रास। तो याद रखेंगे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो तैंतालीसवां अधिवेशन था 1927 ईस्वी में मद्रास में हुआ था। ठीक है, तो 1927 का जो अधिवेशन है, पूछेगा कि 1927 का अधिवेशन मद्रास वाला, तो 1927 के मद्रास अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का निर्णय लिया था। साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था और आप जानते हैं कि साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था और साइमन कमीशन में सात सदस्य थे, सातों के सातों सदस्य अंग्रेज थे, इसलिए साइमन कमीशन को श्वेत कमीशन या फिर व्हाइट मैन कमीशन भी कहा जाता है। साइमन कमीशन का विरोध किया गया, साइमन गो बैक का नारा लगाया गया था लाला लाजपत राय जी के द्वारा। और आपको पता होगा साइमन कमीशन के विरोध के दौरान लाला लाजपत राय जी को पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज किया गया था और लाला लाजपत राय जी गंभीर रूप से घायल हो गए थे और कुछ महीने के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो याद रखना है 1927 के मद्रास अधिवेशन के दौरान इंडियन नेशनल कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का निर्णय लिया था। Answer option number B. Indian National Congress के पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, याद रखिएगा। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की थी, याद रखेंगे। भारत में जनहित याचिका की शुरुआत की गई थी। भारत में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए संसद के अधिनियम द्वारा, ऑप्शन बी संवैधानिक संशोधन द्वारा, ऑप्शन सी न्यायिक पहल द्वारा, ऑप्शन डी राजनीतिक पार्टियों द्वारा। तो याद रखेंगे भारत में जनहित याचिका की शुरुआत जुडिशियल इनिशिएटिव यानी न्यायिक पहल द्वारा शुरू किया गया। भारत में जनहित याचिका की शुरुआत न्यायिक पहल द्वारा की गई, जुडिशियल इनिशिएटिव के द्वारा जनहित याचिका का शुरुआत किया गया। प्रथम राष्ट्रीय जल नीति वर्ष डैश में अपनाई गई। तो आपको बताना है फर्स्ट नेशनल वाटर पॉलिसी कब अडॉप्ट किया गया, फर्स्ट नेशनल वाटर पॉलिसी कब अपनाया गया? तो 1986 में, याद रखेंगे 1986 में प्रथम राष्ट्रीय जल नीति अपनाया गया। 1986 में प्रथम राष्ट्रीय जल नीति अपनाया गया। ममलूक शब्द क्या दर्शाता है? ऑप्शन ए मुक्त माता पिता से उत्पन्न दास, ऑप्शन बी उत्पादन की गुलामी विद्या, ऑप्शन सी दास माता पिता से उत्पन्न दास, ऑप्शन डी सभी। तो मामलुक शब्द का अर्थ होता है मुक्त माता पिता से उत्पन्न दास, ऑप्शन नंबर ए। और आप जानते हैं कि हिस्ट्री में पढ़े होंगे आप लोग, गुलाम वंश को ही मामलुक वंश भी कहा जाता है, है ना।
लाहौर में चौगान या पोलो खेलते समय इल्बरी वंश के कौन से ऐसे शासक हैं? यहाँ चौगान होगा, ठीक है, लाहौर में चौगान या पोलो, ठीक है, चौगान या पोलो खेलते समय, चौगान या पोलो खेलते समय इल्बरी वंश के कौन से शासक थे जो घायल हो गए थे? ठीक है, आपको बताना है। तो ये सवाल भी बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, तो फटाफट आंसर करेंगे। Option A Qutubuddin Aibak, option option A है Shamsuddin Iltutmish, option B Qutubuddin Aibak, option C Razia Begum, option D Ruknuddin Firoz. ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा आपको बताना है। आपको पता होगा कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में हुई थी और चौगान या पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी और बाद में उनको लाहौर में दफनाया गया था। ठीक है, तो लाहौर में चौगान या पोलो खेलते समय, याद रखेंगे, लाहौर में चौगान या पोलो खेलते समय इल्बरी वंश के किस शासक की मृत्यु हो गई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये इनकी मृत्यु कब हुई थी? 1210 ईस्वी में। ठीक है, तो ये भी एग्जाम में पूछ सकता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कब हुई थी? 1210 ईस्वी में। और आप जानते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम था। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी, याद रखेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की नींव रखी थी, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। ठीक है, तो समझ में आ गया। पोलो या पोलो या चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक घोड़े से गिरकर मर गया था 1210 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा साहित्यिक कार्य मुख्य रूप से एक के साथ काम कर रहा है? इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कहीं एरर है, ठीक है, तो इसको बाद में बता देंगे, अधूरा क्वेश्चन है तो इसको बाद में बता देंगे, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने जलालुद्दीन को कोई आश्रय देने से इनकार कर मुल्तान को चंगेज खान से, यहां चंगेज होगा, मुल्तान को चंगेज खान से बचाया। चंगेज खान बहुत डरता था इससे, तभी का शासक लोग बहुत कट्टा, मतलब बोल सकते हैं बहुत खतरनाक था एकदम शासक, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने जलालुद्दीन को आश्रय नहीं देकर चंगेज खान के हमले से मुल्तान को बचाया था? आपको उसका नाम बताना है। Option A Ruknuddin Firoz, option B Qutubuddin Aibak, option C Nasir Uddin Mahmud, option D Shams Uddin Iltutmish. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा गया है एग्जाम में काफी बार। तो आपका सही आंसर क्या होगा? शम्सउद्दीन इल्तुतमिश। आंसर क्या होगा? शम्सउद्दीन इल्तुतमिश, याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो आंसर याद रखिएगा क्या हो जाएगा? Option number D.
तो चंगेज खां से बचने के लिए ख्वारिज्म के सम्राट, याद रखिएगा चंगेज खां से बचने के लिए ख्वारिज्म का सम्राट जो है जलालुद्दीन, वो भागता हुआ इल्तुतमिश के पास आता है और इल्तुतमिश से शरण मांगता है। लेकिन इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश जानता था कि चंगेज खां जो है बहुत ताकतवर है और अगर ये, अगर मान लीजिए कि इल्तुतमिश अगर जलालुद्दीन को संरक्षण देता, अपने पास रखता, तो चंगेज खान इस पर भी हमला कर देता। इसलिए इल्तुतमिश जो है डर के जलालुद्दीन को संरक्षण नहीं दिया, जलालुद्दीन को संरक्षण देने से इनकार कर दिया और इससे चंगेज़ खान खुश हुआ और चंगेज़ खान मुल्तान को हमला नहीं किया। ठीक है, तो याद रखना है, पूछ सकते हैं ये सवाल, तो इसको याद रखिएगा। चंगेज़ खान से बचने के लिए ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को इल्तुतमिश ने अपने यहाँ संरक्षण नहीं दिया था। तो आंसर क्या होगा? Option number D, Shamsuddin Iltutmish. ठीक है, और इल्तुतमिश से बहुत सारा सवाल बनता है। जैसे आप जानते हैं कि दिल्ली में जैसे आपसे पूछेगा क्या क्या इल्तुतमिश ने क्या क्या महत्वपूर्ण काम किया, जैसे आपको पता होगा इक्ता प्रणाली किसने चलाया, इल्तुतमिश ने चलाया। इसके अलावा 40 गुलाम सरदारों का संगठन जिसको तुर्कान चहलगानी कहा जाता है, किसने स्थापना किया, तो तुर्कान चहलगानी की स्थापना इल्तुतमिश के द्वारा की गई थी। इल्तुतमिश ने इक्ता प्रथा की शुरुआत की थी। इल्तुतमिश ने सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे, चांदी का टंका और तांबे का जीतल, याद रखेगा। ठीक है, और इल्तुतमिश की पुत्री का नाम था रजिया सुल्तान, और आप जानते हैं कि रजिया सुल्तान पहली महिला मुस्लिम शासिका थी जिसने बागडोर की बागडोर संभाली थी। ठीक है, तो यहां आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तुर्कान चहलगानी का मतलब क्या है? तो आप जानते हैं तुर्कान चहलगानी 40 गुलाम सरदारों का संगठन था। तुर्कान चहलगानी की स्थापना इल्तुतमिश के द्वारा की गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन ए, 40 सत्तारूढ़ कुलीन वर्ग। ठीक है, तो तुर्कान चहलगानी का मतलब है चालीस चालीस सत्तारूढ़ कुलीन वर्ग, यानी 40 गुलाम सरदारों का संगठन था तुर्कान चहलगानी, और इसकी स्थापना इल्तुतमिश ने की थी और इसका समाप्ति बलबन के द्वारा किया गया था, याद रखेंगे। आंसर ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसे दासों का दास कहा जाता है? ठीक है, दासों का दास, ठीक है, याद रखना इनमें से किन्हें दासों का दास कहा जाता है। दासों का दास, दासों का दास किसे कहा जाता है? इल्तुतमिश को कहा जाता है। ठीक है, इल्तुतमिश को दासों का दास कहा जाता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। ठीक है, जैसे आप ऐसे याद रखिएगा, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था? मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था? तो आप जानते हैं ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है मोहम्मद गौरी का गुलाम था। और ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश, समझ में आया? इसलिए इसे गुलामों का गुलाम कहा जाता है। तो आप याद रखिएगा, अगर पूछता है मोहम्मद गौरी का गुलाम, मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक। और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश। इसका मतलब हुआ ना गुलामों का गुलाम। ठीक है, गुलाम ऐबक क्या है? ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम है ऐबक, और ऐबक का गुलाम है इल्तुतमिश। इसलिए इल्तुतमिश को क्या कहा जाता था? दासों का दास या गुलामों का गुलाम। समझ में आया? तो याद रखिएगा कौन सा ऐसा शासक है जिसे दासों का दास कहा गया है, तो इल्तुतमिश को दासों का दास कहा गया है, क्योंकि इल्तुतमिश जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, याद रखिएगा। और कुतुबुद्दीन ऐबक किसका गुलाम था? तो याद रखना है कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी का गुलाम था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किसने नियमित मुद्रा जारी करने के लिए और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? कौन सा ऐसा शासक है जिसने नियमित मुद्रा जारी किया और साथ ही साथ दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आप जानते हैं ऑप्शन डी इल्तुतमिश। इल्तुतमिश से पहले दिल्ली सल्तनत की राजधानी लाहौर हुआ करती थी। ठीक है, इल्तुतमिश से पहले दिल्ली सल्तनत की राजधानी लाहौर हुआ करती थी, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर बनाई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक का राजधानी था लाहौर, लेकिन याद रखना इल्तुतमिश जब राजा बना तो इल्तुतमिश ने राजधानी को लाहौर से स्थानांतरित कर दिल्ली लाया था। ठीक है, तो दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी किसने बनाया था? तो इल्तुतमिश ने, याद रखेंगे। और साथ ही साथ इल्तुतमिश ने नियमित मुद्रा जारी की थी। इल्तुतमिश ने दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्का जारी किया था इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश ने चांदी का टंका और तांबे का जीतल चलाया था, याद रखिएगा। तो दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया इल्तुतमिश, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? Option A Fakhruddin Qutubuddin Aibak, option B Hasan an Nizami Iltutmish, option C Genghis Khan Jalaluddin, option D Tarain का युद्ध यालदूज। तो इनमें से कौन मेल नहीं खाता है? तो आपका सही आंसर होगा option B Hasan an Nizami Iltutmish. सही आंसर क्या होगा? हसन अन निज़ामी इल्तुतमिश। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित मुल्तान में से किसने, सुल्तान होगा यहाँ पे मुल्तान लिखा है, आपको बताना है दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने रक्त और लोहे की नीति का पालन किया था? तो एकदम सिंपल सवाल है, तो आप जानते हैं कि रक्त और लोहे का नीति किसने चलाया था? तो याद रखेंगे बलबन। बलबन ने अपने विरोधियों के प्रति लोह एवं रक्त नीति का अनुसरण किया था। तो बलबन ने, और बलबन गुलाम वंश का शासक था, तो बलबन ने रोह, याद रखेंगे बलबन ने लोह एवं रक्त नीति का अनुसरण किया था। ऑप्शन नंबर सी होगा आंसर। ठीक है, यहाँ पे जो लिखा ए गलत है, याद रखिएगा, आप जानते ही होंगे इस सवाल को, बहुत पूछा भी जाता है। तो रक्त और लोहे की नीति किसने अपनाई थी? तो बलबन ने लोह एवं रक्त नीति का अनुसरण किया था। राज दरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत भी बलबन ने की थी, याद रखेंगे। इसके अलावा बलबन के दरबार में ही फारसी रीति रिवाज पर आधारित नवरोज उत्सव का शुरुआत किया गया था। ठीक है, तो फारसी रीति रिवाज पर आधारित नवरोज उत्सव की शुरुआत बलबन के कार्यकाल में हुई थी और बलबन ने राज दरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत की थी, याद रखेंगे। किस सुल्तान ने टोकन मुद्रा की अवधारणा शुरू की? तो कौन सा ऐसा शासक है जिसने टोकन मुद्रा की अवधारणा शुरू की? तो टोकन मुद्रा की अवधारणा शुरू की गई थी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। तो याद रखेंगे मोहम्मद बिन तुगलक ने टोकन मुद्रा की अवधारणा विकसित की थी।
किस सुल्तान ने बिल ए इलाही की उपाधि ली और सिजदा और पैबोस परंपरा की शुरुआत की? तो सिंपल सा अगर ये नहीं भी पता है तो आपको ये पता होगा सिजदा और पैबोस प्रथा, पैबोस लिखा है, पैबोस वहां पे मिसप्रिंट है। सिजदा और पैबोस प्रथा का शुरुआत किसने किया था? तो आपको पता होगा बलबन ने। तो सिजदा और पैबोस प्रथा की शुरुआत बलबन ने की थी, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? गयासुद्दीन बलबन है, यहाँ पे गलती लिखा है, तो कुल मिला के आप याद रखिएगा बलबन ने, ठीक है। समझ में आ रहा है। तो बलबन बारह सौ छियासठ ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा और बलबन ने राजदरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत की। बलबन के समय में ही नवरोज उत्सव की शुरुआत हुई और बलबन ने अपने विरोधियों के प्रति लोह एवं रक्त नीति का अनुसरण किया था, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा option number D, Ghiyasuddin Balban ने सिजदा और पैबोस प्रथा की शुरुआत की थी। निम्नलिखित सुल्तान में से किसने जौनपुर शहर की स्थापना की थी? तो जौनपुर शहर का स्थापना किसने किया था? Option A Firoz Shah Tughlaq, option B Muhammad bin Tughlaq, option C Alauddin Khilji, option D Sikandar Lodi. ठीक है, तो जौनपुर शहर का स्थापना किसने किया था आपको बताना है। तो आपका सही आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक। याद रखेंगे आंसर क्या होगा? फिरोज शाह तुगलक। तो फिरोज शाह तुगलक ने बहुत सारे नगरों की स्थापना की। फिरोज शाह तुगलक ने हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर इत्यादि नगरों की स्थापना की। तो अगर पूछेगा जौनपुर शहर की स्थापना किसने की, तो फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर शहर की स्थापना की। समझ में आया? तो फिरोज शाह तुगलक ने फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर शहर की स्थापना की थी। फिरोज शाह तुगलक ने हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद, फिरोजपुर शहर की स्थापना की थी, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और आपको पता होगा कि अनाथ मुस्लिम महिलाओं एवं विधवाओं एवं लड़कियों के लिए उन्होंने दीवाने खैरात विभाग की स्थापना की थी। तो फिरोज शाह तुगलक ने दीवाने खैरात विभाग की स्थापना की थी अनाथ मुस्लिम महिला, विधवा एवं लड़कियों की सहायता के लिए। इसके अलावा फिरोज शाह तुगलक ने, याद रखना है, फिरोज शाह तुगलक ने दीवान ए बंदगान की व्यवस्था की थी। दासों की देखभाल के लिए फिरोज शाह तुगलक ने एक नए विभाग दीवान ए बंदगान की स्थापना की थी। और दिल्ली सल्तनत काल में सबसे अधिक दासों की संख्या जो है फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में ही था। तो याद रखिएगा सल्तनतकालीन सुल्तानों के सल्तनतकालीन सुल्तानों के शासनकाल में सबसे अधिक दासों की संख्या फिरोज शाह तुगलक के समय में थी। यानी फिरोज शाह तुगलक के समय में सबसे अधिक दास था पूरे दिल्ली सल्तनत के टाइम पीरियड को मिला के। ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत में सबसे अधिक दासों की संख्या किसके कार्यकाल में थी? तो याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक के कार्यकाल में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक के समय में चार प्रकार का कर चलता था, खराज, खम्स, जजिया और जकात। पूछा जाता है फिरोज शाह तुगलक ने चार प्रकार के कर लगाए थे, खराज, खुम्स, जजिया और जकात। ठीक है, answer option number A. Delhi सल्तनत का कौन सा वंश अफगान मूल का था? तो आपको बताना है दिल्ली सल्तनत का कौन सा वंश अफगान वंश का था।
ठीक है, तो आंसर कीजिए इस सवाल का। तो सही आंसर होगा लोधी वंश, लोधी वंश। ठीक है, तो लोधी वंश जो था अफगान वंश था, दिल्ली सल्तनत पे शासन किया था लोधी वंश, और लोधी वंश अफगान वंश था। लोधी वंश का संस्थापक था बहलोल लोधी, याद रखेंगे लोधी वंश का संस्थापक था बहलोल लोधी, और दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना करने का श्रेय बहलोल लोधी को जाता है। यानी लोधी वंश जो था याद रखना है मूल रूप से अफगान वंश था, अफगान मूल का वंश था। ठीक है, तो दिल्ली पर अफगान वंश, दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना करने का श्रेय बहलोल लोधी को जाता है। लोधी वंश की स्थापना बहलोल लोधी ने की थी, याद रखेंगे। ठीक है, और सिकंदर लोधी ने आगरा शहर की नींव रखी थी। तो अगर पूछे आगरा शहर का नींव किसने रखा था, तो सिकंदर लोधी ने आगरा शहर की नींव रखी थी, याद रखेंगे। और आपको पता होगा कि इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी को पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, और पानीपत के पहले युद्ध में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था, और इसी प्रकार लोधी वंश समाप्त हो गया था, और वहां से फिर बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो याद रखिएगा 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को मार दिया था, और इस प्रकार लोधी वंश समाप्त हो गया था। तो यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोधी वंश। किसके शासनकाल में तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण किया था? तो तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण किया था, किसके शासनकाल में आपको बताना है। तो तैमूर लंग ने याद रखना है तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पर आक्रमण किया था। कब आक्रमण किया था? तेरह सौ अंठानवे में आक्रमण किया था। याद रखेंगे तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पर आक्रमण किया था। ठीक है, और शासक कौन था? तो नासरुद्दीन महमूद तुगलक। तो आपका आंसर क्या होगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए याद रखना है, मोहम्मद शाह तुगलक। ठीक है, तो तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में, और उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो नासरुद्दीन महमूद तुगलक या फिर मोहम्मद शाह तुगलक। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया? इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। तो तेरह सौ अंठानवे में तैमूर लंग ने आक्रमण किया था दिल्ली पे। दिल्ली सल्तनत के राजवंश का सही क्रम क्या है? यानी आपको पता होगा दिल्ली सल्तनत पे पांच वंशों ने शासन किया था, तो आपको क्रम बताना है। तो दिल्ली सल्तनत पे सबसे पहले किस वंश ने शासन किया था? तो गुलाम वंश ने, आप जानते हैं, है ना। तो इस सवाल का आंसर कीजिए आप लोग। तो दिल्ली सल्तनत पे सबसे पहले शासन किया था गुलाम वंश ने, है ना। उसके बाद आया था खिलजी वंश, खिलजी वंश के बाद आया था तुगलक वंश, तुगलक वंश के बाद आया था सैयद वंश, और सैयद वंश के बाद आया था लोधी वंश। लोधी वंश के बाद आपको पता होगा मुगल साम्राज्य की स्थापना हो गई थी, बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत के राजवंशों का सही क्रम क्या है? ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखेंगे दिल्ली सल्तनत पे सबसे पहले गुलाम वंश ने शासन किया, उसके बाद खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश और लास्ट में लोधी वंश। तो दिल्ली सल्तनत पे कुल पांच वंशों ने शासन किया, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं, ऑप्शन बी। आम को पकाने के लिए जिस रसायन का प्रयोग किया जाता है उसका नाम क्या है? आम को पकाने के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? Option A calcium sulphide, option B calcium carbide, option C calcium carbonate, option D calcium chloride. तो आम को पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। आम को पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड।
निम्नलिखित में से कौन सा फाइबर सबसे प्राकृतिक, सबसे मजबूत प्राकृतिक फाइबर माना जाता है? आपको बताना है सबसे मजबूत प्राकृतिक फाइबर किसे माना जाता है। Option A cotton, option B jute, option C wool, option D silk. तो याद रखना है सिल्क को सबसे मजबूत प्राकृतिक फाइबर माना जाता है। सिल्क को सबसे मजबूत प्राकृतिक फाइबर माना जाता है सिल्क को। एक विटामिन को अपनी गतिविधि के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है, यानी आपको पूछा है कि कौन सा ऐसा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। सिंपल सा सवाल है, बहुत बार आप लोग पढ़े होंगे कि कौन सा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। तो विटामिन बी बारह में आप जानते हैं कि कोबाल्ट पाया जाता है और विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबालामिन। तो याद रखेंगे साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन, इसका नाम में ही देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें कोबाल्ट होता है, है ना। देखिए कोबालामिन, तो कोबाल्ट टाइप का मिल रहा है, तो याद रखेंगे पूछेगा कौन सा ऐसा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है, तो विटामिन बी बारह या साइनोकोबालामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा option number A. Vitamin D का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आप जानते हैं विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है और विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी होता है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन और राइबोफ्लेविन की कमी से त्वचा फटने लगता है, याद रखेंगे। अगला है विटामिन ए। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। विटामिन ए की कमी से, विटामिन ए या रेटिनॉल की कमी से रतौंधी और जीरोप्थेल्मिया नामक बीमारी होता है, याद रखेंगे। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लास को फटाफट आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। आंसू गैस के घटकों में से एक है, तो आंसू गैस किसे कहा जाता है? Option A ethane, option B ethanol, option C ether, option D chloropicrin. तो आप जानते हैं आंसू गैस का घटक क्या है? क्लोरोपिक्रीन। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, आंसू गैस का घटक है क्लोरोपिक्रीन। यूकेरियोटिक कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है। आपको बताना है plasma membrane in eukaryotic cells is made up of. Option A phospholipid, option B lipoprotein, option C phosphoprotein, option D phosphoprotein. तो ये भी सवाल बहुत पूछा जाता है, आपको पता होगा यूकेरियोटिक कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली किसका बना होता है? फॉस्फोलिपिड का बना होता है ना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फॉस्फोलिपिड। तो याद रखिएगा यूकेरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली का निर्माण फॉस्फोलिपिड से होता है। यूकेरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली का निर्माण फॉस्फोलिपिड से होता है। आंसर ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। अमेरिका द्वारा नागासाकी पर प्रयोग किए गए परमाणु बम किस ईंधन का प्रयोग हुआ था? तो अमेरिका के द्वारा नागासाकी पर जो बम फेंका गया था परमाणु बम, तो उसको बनाने में किसका उपयोग किया गया था यह आपको बताना है। Option A uranium, option B polonium, option C thorium, option D plutonium. ठीक है, आपको पता होगा कि अमेरिका ने 6 अगस्त को हिरोशिमा पर अटैक किया था, 6 अगस्त 1945 को। ये पूछता है 6 अगस्त 1945 को याद रखना हिरोशिमा पर। कहाँ पे क्या था?
हिरोशिमा पर, ठीक है, 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर क्या था और हिरोशिमा पर कौन सा बम फेंका था? तो लिटिल बम, लिटिल लिटिल, ठीक है, तो याद रखना है लिटिल बॉय। और लिटिल बॉय जो है किससे बना था? तो यूरेनियम से बना था। किससे? यूरेनियम से, याद रखना है यूरेनियम से बना था, यूरेनियम 235 से, ठीक है, यूरेनियम 235 द्वारा निर्मित। लेकिन पूछा है नागासाकी का, तो पहले हम लोग इसको देखते हैं। आपको याद रखना है कि 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा शहर पर अटैक किया था और जो परमाणु बम फेंका था हिरोशिमा पर उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय, ठीक है। तो याद रखिएगा कि अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय नामक परमाणु बम फेंका था और लिटिल बॉय परमाणु बम का निर्माण यूरेनियम 235 द्वारा किया गया था, याद रखेंगे। अगला याद रखना, नागासाकी पर कब बम फेंका था? तो 9 अगस्त को, 9 अगस्त 1945 याद रखेंगे, 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर परमाणु बम फेंका था और उसका नाम क्या था? तो पूछेगा नागासाकी पर जो बम फेंका था उसका नाम क्या था? फैटमैन। क्या नाम था? ये भी एग्जाम में पूछता है। तो नागासाकी पर जो फेंका गया था बम उसका नाम क्या था? फैटमैन। और फैटमैन का निर्माण किससे किया गया था? प्लूटोनियम 293 से किया गया था। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? प्लूटोनियम। समझ में आ रहा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो याद रखिएगा कि 6 अगस्त 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय नामक परमाणु बम फेंका गया था। लिटिल बॉय यूरेनियम 235 से बना था, जबकि 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर फैटमैन नामक परमाणु बम का उपयोग किया गया था और फैटमैन परमाणु बम जो है प्लूटोनियम दो सौ तिरानवे से बना था। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी प्लूटोनियम, ठीक है। तो अमेरिका द्वारा नागासाकी पर प्रयोग किए गए परमाणु बम किस ईंधन का प्रयोग हुआ था? तो प्लूटोनियम, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कीजिएगा। तो इतना ही सवाल था, उम्मीद करेंगे आज का सेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाएंगे, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ आप लोग क्लास में रेगुलर रहें। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो आप लोग कमेंट अवश्य कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय bsa, धन्यवाद।